I think I am audible. एक बार मुझे बताओ जी, आप तक मेरी आवाज़ आ रही है? चलो चलो, मेरे पास तो नोटिफिकेशन आ गई है जी। मैं आप लोगों को भी नोटिफिकेशन एक बार शेयर कर देता हूँ, मेरे पास तो आ गई है। प्लीज़ ज्वाइन फास्ट, मैं शेयर भी कर देता हूँ। मुझे लगता है कि आप लोगों तक, देखो आज टाइम थोड़ा जल्दी मैंने किया है, सो प्लीज़ ज्वाइन फास्ट। हो सकता है बच्चों को टाइम नहीं पता हो। Good morning, good morning, good evening, hello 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 everyone. So बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, बहुत ज़्यादा। मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद कनेक्ट हुआ हूँ मैं। सो फटाफट से फटाफट कर दो जी, फटाफट। लो जी, मैंने टेलीग्राम ग्रुप में भी शेयर कर दिया। सर आपके कल के वेबिनार की मेल भी आ गई आज, पता नहीं वो मेरे वाले की आई है किसकी आई है पता नहीं, मेरी फोटो है उसके ऊपर, क्या पता किसी और की आई हो। कल वाला जो वेबिनार की है मेरी क्या पता नहीं आई हो, तो मेरे को एक बार पढ़ के बता देना कौन सी आई है, या कुछ स्क्रीनशॉट की, हाँ उसके ऊपर कुछ लिखा है क्या। चलो, सो notes मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिए, notes मैंने टेलीग्राम ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दिए, ठीक है। और फाइनली स्टार्ट करें फिर आज की क्लास, क्योंकि ऑलरेडी टेन मिनट्स में लेट हो चुका हूँ। यस सर है, मतलब मेरा नाम है उसमें, सर आपका नाम भी आ रहा है उस पर, ठीक है, फिर तो बहुत अच्छी बात है। अगर मेरा नाम भी आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, कल आप सारा बच्चा ज्वाइन करना। आईसीएसआई का नोटिफिकेशन भी आया है, ओके, तो उसमें मेरा नाम है, ठीक है। तो कल मेरे को सही बताऊं, मेरे को खुद टाइम याद नहीं है, इतना बिजी शेड्यूल है, मैं खुद टाइम देख लूँ कल कितने बजे मेरा टाइम है। एक minute, four o'clock to five thirty कल लोग फिर हम वहां मिलेंगे, ठीक है ना। आज मैं आपको उसका बेस बना देता हूं, कल आप उसके बारे में एलेबोरेट करके बता दूंगा, ठीक है जी।
ऋतिक चावड़ा पूछ रहे कौन से वेबिनार, अब जी वो तो कल ही पता लगेगा। और बच्चों को शेयर करो यार, फटाफट लेके आओ। आज फर्स्ट है, बेस है मतलब सीपीसी का, तो आज मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि हाँ आज ज़्यादा बच्चा हो, प्लस आज मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि हाँ आज थोड़ा सा बच्चा मतलब जल्दी टाइम पे आए, सो that base ना निकले बच्चे का, सो that sir base बच्चे का निकले ना। और बहुत इंपॉर्टेंट है, अरे लाजवाब मजेदार चैप्टर है। मैं पहले बता रहा हूं सर कि मैं ना कोई टेक्निकलिटीज में नहीं लेके जाऊंगा। मैंने एक चीज देख ली, अगर मैं आप लोगों को टेक्निकलिटी में लेके जाता हूं ना तो आप लोग घूम जाते हो, फिर आप, आप लोगों को लगता है हाय सर हाय। तो मैं एक मिनट और वेट कर रहा हूं, अभी मेरे को स्टार्ट किए तीन मिनट और तीस सेकंड हुए हैं, अभी मैं एक मिनट और वेट कर, ठीक है, एक मिनट और वेट कर रहा हूं। जिस बच्चे को notes नहीं मिले हैं प्लीज डिस्क्रिप्शन में जाके notes ले लो, notes डिस्क्रिप्शन में जाके ले लो, एल्स मैंने यूट्यूब इस पे इंस्टाग्राम पे तो शेयर कर दिया है जी notes. फटाफट से अपने फ्रेंड्स को लेके आओ जी, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। But I assure you, I assure you जितना मतलब इसमें से एक रिवीजन हो सकता है ना, देखो कहने को तो बहुत लंबा चैप्टर है सीपीसी, मतलब मैं आपको अगर मैं बोलूं कि हाँ मैं हर एक वर्ड हर एक लाइन करवा दूंगा, गलत होगा। देखो रेगुलर क्लासेस में मैं इसको थर्टी आवर्स, मैं एक दो घंटा नहीं बोल रहा हूं, मैं कोई दस घंटे नहीं बोल रहा हूं, रेगुलर क्लासेस इस पे मैं थर्टी आवर्स की लगाऊंगा और फाइनल में लगाता भी हूं, और फाइनल में तो आपसे कम भी है, तो थर्टी प्लस आवर्स मान के चलो। सीआरपीसी भी ऐसे ही, तो क्या मैं इसको two classes of two two hours each क्या मैं पूरा करवा पाऊंगा? नहीं सर, पॉसिबल नहीं होगा। बट यस, एक बेसिक स्ट्रक्चर, एक बेसिक CIVIL PROCEDURE CODE क्या होता है वो मैं आपको दे जाऊंगा। क्या मुझे कोई बच्चा ये बताएगा कि सर आजकल बच्चा व्यूज कम क्यों हो रहा है? क्या इसकी वजह ये है कि हाँ और एक्स वाई जेड जगह रिवीजन कंप्लीट हो चुकी है आप लोगों की Marathon वगैरह, ये इसका वजह है, या आप लोगों के एग्जाम आने वाले हैं अब आप ये सोच रहे हो कि हम सेल्फ कर ले, ये वजह है? क्योंकि अगर जो भी वजह है मेरे को फिर है ना उस अकॉर्डिंगली अपनी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी। उस अकॉर्डिंगली स्ट्रेटेजी क्या बनानी पड़ेगी? अगर आप लोग नहीं इंटरेस्टेड हो, अगर आप not interested हो तो कोई बात नहीं, मैं अपना इस टाइम पे फिर फाइनल पे कर देता हूं, ऑनेस्टली बोल रहा हूं। दूसरी स्ट्रेटेजी मुझे क्या बतानी पड़ेगी, मेरी वीडियो ओनली लाइव रहेगी, क्योंकि अब day by day day by day मैं देख रहा हूं कि बच्चा ना शिफ्ट होता जा रहा है, कि बच्चा सेल्फ स्टडी, और बच्चा बा-, बाद में मेरे से डाउट पूछ रहा है, बाद में, बाद में मेरे से डाउट पूछ रहा है, अपनी आंसर शीट दे रहा है कि सर ये चेक कर दो। तो मुझे एक बार बता सकते हो कि आप लोग, क्योंकि आप लोग तो फिर भी इंडस्ट्री में हो, कि हाँ ऐसा क्या वजह है कि हाँ भाई बच्चा कहीं और से देख चुका है कंप्लीट, या फिर बच्चा अपने आप कर रहा है, सर एग्जाम के डेज आ चुके हैं, तो क्या वजह है ये? क्योंकि मैं सर मैं क्या करने वाला हूं, क्योंकि अब मैं जो भी सेशन करने वाला हूं, मैं आज वाला सेशन, ठीक है, मैंने प्रायर इंटीमेशन नहीं दिया तो मैं रख दूंगा, एल्स मैं सारे सेशन बस लाइव रखने वाला हूं। क्योंकि देखो ये चीज मेरे को पर्सनली नहीं अच्छी लगती, मुझे और फैकल्टीज का नहीं पता, क्योंकि आप पहले ज्यादा हो और जब ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आने स्टार्ट हुए हैं, जब बड़े-बड़े चैप्टर्स आने स्टार्ट हुए हैं, फिर आप आ नहीं रहे हो। मुझे अब इस बात की वजह नहीं पता है। तो ठीक है, आप प्रिंट निकाल लो, एक दो मिनट में ले रहा हूं, कोई बात नहीं। यही मेरे पार्ट पे कनेक्ट नहीं हो रहा था तो नेट, मुझे लगता है नेट नहीं था, और मैं शेयर करने की कोशिश कर रहा था लैपटॉप से, मेरी पीडीएफ भी शेयर नहीं हो रही थी। That was the main reason कि सेवन एट मिनट्स में लेट हुआ हूं। कोई बात नहीं, जहां इतना लेट हुआ है, मेन इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एक दो मिनट और ले लो आप, पांच मिनट से जल्दी लग जाएंगे आप। तो मैं कौन सा एक बार में सारा ही पढ़ा दूंगा। Sir registration act regular lecture आप बोल रहे थे अपलोड, भाई मेरे मोहम्मद तालिब, मेरे पास अभी इतना टाइम नहीं है कि मैं उनको बैठ के कंप्रेस करूं। मैंने वो फाइल शेयर की थी VGSTUDYHUB में ऐप के अंदर पहले मैं, और दूसरा मैं पर्सनली बताऊं, मैं टाइम भी चलो मैनेज कर लूंगा। मैं अब है ना बच्चों को कंफ्यूज ऐसे नहीं करना चाह रहा हूं कि एक मैं अपने रेगुलर लेक्चर्स के रेगुलर वाले लेक्चर डाल रहा हूं, एक मैं अपने आपको रिवीजन डाल रहा हूं। अब बच्चा ये सोचेगा मैं किस किस को एक्सप्लेनेशन दूं, मैं किस किस को एक्सप्लेनेशन दूं कि भाई ये मेरे रेगुलर लेक्चर है। बच्चा बोलेगा सर ये रिवीजन थोड़ा ना चल रही है, तो रेगुलर लेक्चर चल रहे हैं। तो जैसे मेरे five seven days ten days मान के चलो सर मेरी ये रिवीजन खत्म हो जाएगी ऑलमोस्ट, क्योंकि आज ही क्लास मान लो टू क्लासेस, कल जैसे ऑफ रहेगा आपको पता है मेरा वेबिनार है, two classes CrPC, two classes IPC, two classes मान लो हमारी इंडियन एविडेंस एक्ट पे मान लो, बाकी लगने नहीं दूंगा मैं टू क्लासेस, तो छह क्लासेस ये और एक या दो क्लास सर मैं आर्बिट्रेशन पे लगा दूंगा। तो छह, मैं कह रहा हूं आने वाले दस से बारह दिन में मेरा जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा तो पच्चीस तारीख के आसपास मैं इसको कंप्लीट कर दूं। उसके बाद क्या करना है मैं आपके लगातार, क्योंकि वो एक या दो क्लास नहीं है कि मैं एक में बारह घंटे मर्ज कर दूंगा, वो लगातार छह से सात दिन फिर आपकी वही चलेंगी। सिक्स टू सेवन डेज आपके रजिस्ट्रेशन एक्ट चलने वाला है। तो मैं बीच में क्या क्या, क्या किस टाइम डालूं, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि मेरा सारा टाइम तो मतलब आपका रिवीजन पे जा रहा है। मैं डाल दूंगा उठा के, आप लोग ही कंफ्यूज हो गए, तो मुझे दिक्कत नहीं। अगर आप बोलते हो मेरे को डालनी है तो मैं डाल दूंगा, मैं सारे डाल दूंगा, अभी से डालनी, मतलब फर्स्ट थ्री लेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल है मेरे रजिस्ट्रेशन एक्ट के, पहले तीन लेक्चर मेरे यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। हाँ आज मैं प्राइवेट नहीं करने वाला हूं, नेक्स्ट क्लास में प्राइवेट कर दूंगा, क्योंकि मैं देख रहा हूं ना बच्चे की, बच्चे का ना क्या हो चुका है, बच्चा इस टाइम नहीं ले रहा है। देखो आप तो एग्जीक्यूटिव वाले हो, फाइनल वाला बच्चा जब लाइव आके ले रहा है, आप लोगों का तो कोई ऑफिस भी नहीं होता है, तो मुझे बुरा लगता है पर्सनली। मैं वेबिनार का लिंक ले लूंगा, मैंने सही बताऊं तो मैंने ध्यान ही नहीं किया, मेरे को ध्यान ही आज आया है कि मेरा वेबिनार भी है और एग्जैक्टली उसके ऊपर मेरे को क्या मतलब लिंक विंक है। मैं आपको आज इवनिंग तक वो लिंक आपको I guess वो शेयर कर दूंगा, मैं एक बार बात कर लूंगा इसी हिस्से में, अगर उन लोगों ने बोला कि हाँ आप शेयर कर दो बच्चों को तो मैं डेफिनेटली शेयर कर दूंगा। सर आप भेज डेली ले लो, भेज डेली ले लो मतलब मधु चौहान मैं समझा नहीं सर, आप भेज डेली ले लो, मुझे नहीं समझ में आया सर आपकी बात। चलो देखो बच्चा जुड़ रहा है, नया टॉपिक है, मैं नहीं चाहता हूं मेरी फैमिली या किसी बच्चे का कुछ भी स्किप हो, मैं नहीं चाहता हूं। देखो बहुत बेसिक से चलूंगा आज मैं, मैं नहीं आपको टेक्निकलिटी में लेके जाऊंगा, नहीं वो टाइम है। पहले मेरे को लगा कि मैं आप लोगों को ना टेक्निकलिटीज में ले जाऊं, लेकिन मुझे लगा कि नहीं बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा, तो मैं बिल्कुल जैसे मैंने कल क्लास में रिट करवाई, मजा आया ना आप लोगों को, अच्छा लगा ना आप लोगों को, उसी तरीके से लेमन तरीके से लेके चलूंगा।
मैं डाल देता हूं, फिर एक काम करता हूं, फर्स्ट थ्री क्लासेस मेरी रेगुलर लेक्चर की मैंने डेमो में डाल रखी है, फर्स्ट थ्री क्लासेस वो देख लो आप, और फोर्थ क्लास से मैं डालनी स्टार्ट कर दूंगा कल से। फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ जो मेरी क्लासेस है वो मैं डालनी स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो आप लोगों को ही देखना, मैं कंफ्यूज आप होगे तो मैं उसको रिवीजन में नहीं डालूंगा, अलग से करूंगा। आयुषी गुप्ता बोल रहे हैं सर स्टार्ट करो सर, लव यू। अब चलो स्टार्ट करते हैं जी, करें स्टार्ट। चलो जी, तो ठीक है, मैं कल से डालनी स्टार्ट कर देता हूं रजिस्ट्रेशन एक्ट की क्लास, ठीक। बट मेक श्योर वो रेगुलर लेक्चर है, रेगुलर लेक्चर की तरह से लो। कभी बोलो सर वो तो रिवीजन नहीं है और हमारा टाइम लग रहा है, मैं तो डेली ले रहा हूं क्लास, आप बोल रहे हो मुझे डेली ले लो, कल भी तो मैंने ली थी, आज ही मैं ले रहा हूं, मैंने कब नहीं ली है डेली क्लास? हाँ, मेरे को अगर बीच में कुछ इमरजेंसी है, ऐसा कुछ है कि हाँ मेरी फैमिली में मोम बीमार है या मेरी तबीयत खराब है तो बात अलग है, एल्स मैंने तो डेली क्लास ली है। आप डेली नहीं आते हो क्या मधु? मुझे तो लगता है आप आते हो डेली की डेली, मैं देखता ही हूं आपको। ऐसा क्यों बोल रहे हो डेली ले लो क्लास? डेली ले रहा हूं मैं तो। चलो चलो जी, फुल जोश फुल एनर्जी, आज मेरा फेवरेट आप सबका फेवरेट भी बन जाएगा सीपीसी। सर बहुत मजा आने वाला है, बहुत ज्यादा मजा। जो इसका बेसिक स्ट्रक्चर है, जो इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, मैं सारा नहीं बोलूंगा, बट यस रिवीजन पर्सपेक्टिव से जितना एक इंपॉर्टेंट हो सकता है मैं इस तीन से चार घंटे में आप लोगों को डिलीवर करवाने की कोशिश करूंगा, ठीक है जी। बेस्ट अपने पार्ट पे दूंगा, आप लोग भी प्यार देना, शेयर करना, बट यस मैं इतना बता रहा हूं, एक बेसिक स्ट्रक्चर आपको सीपीसी का क्लियर हो जाएगा। एक बात बता के चलूंगा सर, कुछ ऐसी चीजें हैं जो ना आपके सिलेबस में नहीं है, बट बेसिक स्ट्रक्चर में ना वो चीजें बहुत आनी जरूरी हैं। ऑल्दो मैं Drafting में वो चीज करवाता हूं, बट बेसिक स्ट्रक्चर जब मैं आपको समझाऊंगा एक लेमन तरीके से, तो आपका उन चीजों को करना ना बहुत जरूरी है। तो आप ये मत बोलना कि सर ये हमारे सिलेबस में नहीं है, यही है, क्योंकि हार्डली दस मिनट ज्यादा लग जाएगी, मात्र दस मिनट ज्यादा लग जाएगी। मेरा मतलब है कि आप बीस तक डेली क्लास ले लो, मैं डेली तो ले रहा हूं, अगर जेन्युइन प्रॉब्लम है तो मैं नहीं ले पाता हूं, भाई मेरी फैमिली में इशू है मेरे को, मैं डेली तो ले रहा हूं। मेरा भी आपकी, मैं आपकी बात नहीं समझ पा रहा हूं, क्योंकि मैंने तो मतलब हार्डली चार या पांच ऑफ लिया होगा, मैक्सिमम मान के चलो चार या पांच ऑफ लिया होगा, और मैं तो एमडब्ल्यूएफ में ही बोल के आया था, फिर भी मैंने तो डेली ले ली, मैं तो डेली ले रहा हूं, पता नहीं आप किस कंफ्यूजन में हो, मैं तो डेली ले रहा हूं जी, डेली ले रहा हूं। चलो मैं एक बार अपने notes ओपन कर लूं। अच्छा, ये notes अगर आप लोगों को चाहिए होंगे तो ये Handwritten notes मैं आपको दे दूंगा, सब बच्चों को दे दूंगा, टेंशन ना लो। ये Handwritten notes जो मैंने फाइनल के Drafting के हैं, ये भी मैं आप लोगों को दे दूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। चलो जी स्टार्ट करते हैं। जय श्री गणेश। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है जी।
चलो सर देखो, एक बात हर बच्चे को पता है मेरी फैमिली के, CIVIL PROCEDURE CODE का मतलब क्या है। मेरी फैमिली के हर एक बच्चे को ये बात पता है सर CIVIL PROCEDURE CODE का मतलब क्या है। सर हमें इस चीज में नहीं जाना है कि कोड का मतलब क्या होता है, एक्ट का मतलब क्या होता है। देखो मैं ज्यादा तह तक तो नहीं जाऊंगा, बट यस एक बात बताना चाहता हूं, बस एक बात बताना चाहता हूं, एक्ट का मतलब क्या होता है। कोई भी, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी चीज को कोडिफाइड कर देना। मान लो इंसॉल्वेंसी लो, भाई वाइंडिंग अप से रिलेटेड उसके लिए अलग से लॉ बना दिया, बात समझ में आ रही है। सिविल मैटर को लेकर एक अलग से कोड बना दिया। अब देखो civil law is a mother of all law, एक तरह से मैं बोल सकता हूं सिविल लॉ जो है हमारा, CIVIL PROCEDURE CODE जो है is a mother of all law, all civil laws. कहने का मतलब एक जनरल लॉ है। Civil procedure code is a general civil law, बहुत ध्यान से सुनना, जनरल सिविल लॉ। इसका मतलब क्या सर? देखो सिविल लॉज हमारे और भी बहुत सारे हैं, प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर्स भी सिविल लॉज होते हैं। एक तरह से हम बात मान के चले स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट भी सिविल लॉज होता है। सर बहुत सारे सिविल लॉ जो इंडिविजुअल, जैसे contract act, Indian contract act, partnership act, sale of goods act, transfer of property act, क्या मैं बोल दूं ऑलमोस्ट मतलब जो भी सिविल लॉज हैं, जो स्पेसिफिक सिविल लॉज हैं, उनके लिए अलग से लॉ बन गया, उनके लिए अलग से एक्ट बन गया, ठीक है। लेकिन सर सबका बेसिक स्ट्रक्चर, या मैं बोल दूं सर सबके ऊपर एक जो मेन लॉ है, एक जनरल लॉ है, वो हमारा कौन सा है सर? CIVIL PROCEDURE CODE. वो हमारा कौन सा है सर? CIVIL PROCEDURE CODE. तो एक जनरल लॉ है, अगर कोई स्पेसिफिक लॉ कुछ भी सिविल मैटर्स में बोलता है तो वो ओवररूल करेगा और CIVIL PROCEDURE CODE हमारा एक तरह से उस केस में नहीं एंटरटेन करेगा। तो एक जनरल है, अगर कोई स्पेशल लॉ किसी भी मैटर के ऊपर स्पेशल बात बोलता है, स्पेशल ट्रिब्यूनल बोलता है, स्पेशल कोर्ट को पावर देता है, तो वहां जाएगा मैटर, यहां नहीं जाएगा। पहली बात तो ये। सर जब इन पर्टिकुलर मैटर के ऊपर क्या होता है, कोड जनरली कब आता है? कोड जनरली कब आता है? कोड जनरली जब आता है कि सर हुआ क्या कि बहुत सारे लॉज ना अलग-अलग लॉ में, अलग-अलग लॉ में बहुत सारे लॉज बन गए। जैसे अगर मैं बात करूं, अ, वाइंडिंग अप को लेके, कंपनीज एक्ट में भी प्रोविजन था सर, सारफेसी में भी प्रोविजन था, अगर कॉर्पोरेट्स के 10 लाख से ज्यादा, ज्यादा के केस, तो बहुत सारे लॉज ऐसे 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 लॉज बन गए जो डिफरेंट डिफरेंट लॉज हैं। अब लैंड रेवेन्यूज भी अलग से लॉज हैं, अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग हैं। अब इतने सारे लॉ, इतने सारे एक्ट बनते जा रहे हैं, अब कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं ना लिटिगेंट्स जो हैं, डिफेंडेंट जो हैं, जो गलत काम करते हैं, वो इनमें फायदा उठाते हैं। एक लॉ में कुछ और है, एक लॉ में कुछ और है, उस लॉ में कुछ और है। तो इन सबको जोड़ के जब गवर्नमेंट को लगता है, जब गवर्नमेंट को लगता है कि हाँ ये सारे लॉज में लूप होल से निकलते जा रहे हैं, कमियां निकाल रहे हैं, वहां से बेनिफिट, या इतने सारा स्कैटर हो चुका है जिससे ना प्रॉब्लम आ रही है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं आपस में लोग, तो उस केस में इनकंसिस्टेंसी मेंटेन ना हो, जस्टिस के लिए एक कोड बना दिया जा, जा, जाता है, is a combination of all laws. और इससे ज्यादा मैं डेप्थ में नहीं जा रहा हूं, बस एक्ट का मतलब है सेपरेटली भी पढ़ सकते हो आप, लेकिन कोड को एक तरह से बहुत सारे लॉज का कॉम्बिनेशन मिला के अगर एक बाइफरगेट कर दे कि आज के बाद इंसॉल्वेंसी से रिलेटेड जितने भी मैटर होंगे इन आईबीसी इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड, आज के बाद सिविल लॉज में जो भी दिक्कत, देखो जनरली हम बना देते हैं जो पर्टिकुलर जो सिविल लॉज को जनरली मैटर को डील करते थे, एक जनरल लॉ बना दिया CIVIL PROCEDURE CODE. अगर कोई लॉ साइलेंट है, अगर कोई लॉ स्पेसिफिक कुछ नहीं बोलता तो CIVIL PROCEDURE CODE इस मैटर में लग जाएगा। तो सारे लॉज की जो भी एक जनरल जनरल चीजें थी मिला के एक बेसिक स्ट्रक्चर सिविल कोड का क्या होना चाहिए बना के क्या बना दिया CIVIL PROCEDURE CODE. तो मुझे लगता है सर इंट्रोडक्शन के लिए इतना बहुत है। सिविल नाम से पता लग रहा है सर ऐसी चीजें जो क्रिमिनल ना हो। सर सिविल लॉज में बेसिकली डिफॉल्ट, सिविल लॉज में क्या चीज आती है? डिफॉल्ट। सर मैं आपसे बात करूं, अगर आप कोई भी ब्रीच कर दो, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तो कहां जाओगे? इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में। सर अगर मैं आपको बोल दूं जो ऐसी चीज जो लिखी नहीं है, जो ऐसी चीज जैसे जनरल लॉ ऑफ टॉर्ट्स के अंदर लिखी नहीं है, तो कहां लेके आओगे केस? सीपीसी में। जो कहीं लिखा ही नहीं है, जो स्पेसिफिक एक्ट ही नहीं है, जनरल है, जो टोट कर दिया जिसके बारे में कहीं पे कोडिफाइड नहीं है, तो बेसिक जनरल लॉ कहां हो गया आप? CIVIL PROCEDURE CODE के अंदर। इनहेरेंट पावर दी गई है, कोई मैटर अगर अलग से बोला भी नहीं गया है, किसी मैटर का प्रोसीजर भी नहीं बोला गया है, तो सेक्शन 151 एक पावर होती है, inherent power of the court, inherent power of civil court section 151 के अंदर बोली गई है। ऐसे ही क्रिमिनल लॉ में सेक्शन 482 के अंदर बोली गई है सीआरपीसी में। ये बोली गई है हाई कोर्ट की, बस ये बोली गई है ओनली हाई कोर्ट की, ये बोली गई है कोई भी सिविल कोर्ट की। एनी सिविल कोर्ट के पास पावर है सर, वो कोई भी, कोई भी सिविल मैटर को लेके कोई भी प्रोसीजर जो कहीं साइलेंट है वहां अपनी पावर यूज करके कर सकता है, अब्यूज अपनी पोजीशन का पावर अपने डिस्क्रिप्शन दिखा सकता है, बट ऐसा भी ना हो कि उसका मिसयूज करे। बात आ गई समझ, बेसिक आ गया समझ। सर ये जो कोड है हमारा, अगर मेरे मुंह से बार बार स्लिपिंग ऑफ टंग, टंग होके लो निकल जाए, एक्ट निकल जाए, तो प्लीज पहले डिस्क्लेमर ले रहा हूं, उसको स्किप करना, क्योंकि सारे दिन लो पढ़ाते रहते हैं तो कोड बार बार मुंह से निकलना है थोड़ा सा एक, अ, बोल सकते हैं ना स्ट्रेंज है, थोड़ा सा बार बार निकलना, और थोड़ा फ्लो में। देखो रेगुलर लेक्चर में स्लो बोलते हैं, बिल्कुल स्लो स्लो बोलते हैं तो गलती होने के चांसेस कम रहते हैं। रिवीजन में मेरे को थोड़ा फास्ट बोलना पड़ता है तो स्लिपिंग ऑफ टंग हो सकती है, पहले डिस्क्लेमर ले रहा हूं। चलो जी आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं बहुत जोश के साथ। चलो इंट्रोडक्शन हो गया, अब मैं कंटेंट पे आता हूं। जैसे कि मेरी फैमिली के हर बच्चे को पता है सर, सिविल मैटर्स को लेकर जनरल लॉ बनाया गया सिविल लॉ, सिविल सूट को लेकर जनरल लॉ बनाया गया सिविल लॉ, क्रिमिनल मैटर्स को लेकर दो लॉ बनाए गए, सिंगल नहीं है, यहां एक सिंगल लॉ है। और सिंगल लॉ किसी भी लॉ को किसी भी एक्ट में अगर हम बात करें दो पार्ट के, दो तरीके के लॉ बनाए जाते हैं, एक सब्सटेंटिव लॉ, एक प्रोसीजरल लॉ। किस तरीके के बनाए जाते हैं? Substantive law, procedural law. Sir substantive के मतलब बताया जाता है आपको कितनी उस गुनाह की गुनाह क्या है, डिफॉल्ट क्या है, और ऑफेंस क्या है, उसकी सजा कितनी है। प्रोसीजरल लॉ में क्या बताया जाता है, आपने जो गुनाह किया है और जो सजा बताई है वहां तक कैसे पहुंचना है, उसका प्रोसीजर, ट्रायल का प्रोसीजर। CIVIL PROCEDURE CODE में अगर मैं क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में अगर मैं बात करूं, जो ट्रायल का प्रोसीजर क्या होगा, समरी ट्रायल का प्रोसीजर क्या होगा, सर सम्मन केसेस में प्रोसीजर क्या होगा, वारंट केसेस में प्रोसीजर क्या होगा, क्या प्रोसीजर फॉलो करना है, कंप्लेंट फाइल करने का प्रोसीजर क्या होगा, FIR फाइल करने का प्रोसीजर क्या होगा प्रोसीजर लॉ में। बट सजा कितनी दी जाएगी कहां लिखा गया है, इंडियन पिनल कोड में। ऐसे ही अगर मैं बात करूं CIVIL PROCEDURE CODE की, ये सिंगल लॉ बनाया गया है, एक सिंगल कोड बनाया गया है। इसके दो पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट जो डील करता है सब्सटेंटिव पोर्शन को, 158 सेक्शन, छोटा सा है, कहने को छोटा है, बट जब इसकी जाके कभी भी मेरे साथ जुडिशरी का कभी पढ़ोगे, जब मैं थोड़े दिन बाद स्टार्ट करूं, या सर एलएलबी में कभी आप जाके पढ़ोगे ना, बहुत कुछ है। मतलब एक बेस्ट बुक है इसको लेकर अगर किसी बच्चे को पढ़नी है, सी के तकवानी। अगर कभी जिंदगी में आप पढ़ो कभी, C K Takwani is the best book for civil procedure code. तो किसी बच्चे को अपनी नॉलेज एलएलबी कर रहा हो, आगे बढ़ाना हो, बट ये, ये बुक इलस्ट्रेशन के लिए बहुत बेस्ट है। प्रोविजन इसके अंदर फिर भी बहुत गलत है, मैं इतना नहीं बोलूंगा कि मैं कोई इतना बड़ा नहीं हूं कि गलत बोलने वाला, बट काफी हद तक प्रोविजंस कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं। But C K Takwani is the best book for civil procedure code. Hardly इतनी है और ज्यादा महंगे भी नहीं है, सात सौ आठ सौ रुपए की, हजार तक रुपए तक की आ जाएगी लेटेस्ट एडिशन 2021 आपका, बट बेस्ट बुक। तो बोला गया सर CIVIL PROCEDURE CODE को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, part number one, part number two. Sir part number one is a substantive portion, is a substantive law. इसका मतलब सर 158 जो सेक्शन है सब्सटेंटिव। आज आपको नॉलेज की एक बात और बता दूं, आज आपको नॉलेज के लिए एक बात और बता दूं सर, जो सब्सटेंटिव लॉ होते हैं ना, किसी भी, किसी भी मतलब सब्सटेंटिव लॉ है, जैसे CIVIL PROCEDURE CODE में मैं बात करूं, ये इनके ऊपर किसका कंट्रोल है, इनको कौन कंट्रोल करता है, जो सब्सटेंटिव पोर्शन है, जो सेक्शन है, इनको कौन कंट्रोल करता है, पार्लियामेंट। कंपनीज एक्ट में मैं बोल दूं, जो सेक्शन है, जैसे सेक्शन 470 है, कंपनीज एक्ट इज, देखो पहले के टाइम में बनते थे सब्सटेंटिव लॉ अलग, प्रोसीजरल लॉ अलग, बट आज की मैं प्रैक्टिस की बात करूं, आज के दिन अगर मैं बात करूं सर, कंबाइंड लॉ बनता है, कंबाइंड लॉ बनता है सर, सब्सटेंटिव भी प्रोसीजरल भी। Companies act is a combined act, companies act 2013 is a combined act, मतलब उसमें सब्सटेंटिव भी बताया जाता है, प्रोसीजर भी बताया जाता है। सर सब्सटेंटिव कहां बताया जाता है, सेक्शंस में। वो कौन बनाता है, मैं आपको एग्जांपल देके बता रहा हूं क्योंकि वो आपने पढ़ा है बहुत इजी। सर वो कौन बनाता है, एमसीए, यानी government of ministry of corporate affairs. Sir उसी तरीके से sir, sorry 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 sorry, फिर बच्चा बोलेगा सर ये गलती देखो मेरे से ना, अ, इसको कौन बनाता है सर, पार्लियामेंट, पार्लियामेंट। सर उसी तरह पावर डेलीगेट कर दी गई है प्रोसीजर्स बनाने की, किसको डेलीगेट कर दी गई है पावर, सर सेक्शन आएगा 469, आप सब बच्चों ने पढ़ा होगा 469 सेक्शन, लास्ट क्लास में भी कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ा था ना, डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, वही वाला कॉन्सेप्ट ले आओ। सर यहां पावर किसको दे दी गई है? एमसीए को। और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स यहां क्या करता है सर? रूल्स बनाता है। ये रूल्स क्या है सर? प्रोसीजरल लॉ। तो कंपनीज एक्ट कंबाइंड है, पहले के टाइम में बनते थे सब्सटेंटिव अलग प्रोसीजर अलग, बट आज के टाइम में सर दोनों एक ही हैं, मतलब दोनों एक ही कोड के अंदर बना जाता है, एक ही एक्ट के अंदर बनाए जाते हैं। इतनी बात समझ में आई बच्चों को? सर ये बताते हैं कि एक तरह से मैं बोल दूं सर क्या राइट है पार्टीज का एंड क्या ऑब्लिगेशन है पार्टीज की, दोनों पार्टीज की बता रहे हैं सर। और ये जो राइट ऑब्लिगेशन है, जो पनिशमेंट बताई गई है, इनको कैसे एनफोर्स करना है, प्रोसीजरल लॉ बताता है सर उनको कैसे अप्लाई करना है, कैसे वहां तक जाना है कोर्ट तक, वो कोर्ट तक जाने का प्रोसीजर आपका कहां बताया जाएगा, इनमें। इसी तरीके से मैं अगर CIVIL PROCEDURE CODE में ले आऊं सर, सब्सटेंटिव लॉ के अंदर तो आपको बताया गया है क्या गलत है। जैसे मैं मान लूं सेक्शन 10 के अंदर बताया गया है, नहीं, जैसे मैं अगर मान लूं सर सेक्शन 26 के अंदर बताया गया है कोई भी सिविल सूट स्टार्ट करना है तो बाय वे ऑफ प्लेंट होगा। Commencement of any civil suit, ध्यान से सुन लो, एग्जांपल लिख लेना, माइंड में सेट हो जाएगा, स्लो बोल रहा हूं लिख लो। Commencement of every civil suit is only by way of plaint. तो या फिर सिविल सूट मोशन में कब आता है, came into motion, starting point of every civil suit is by way of plaint only. ये कौन बोलता है सर? सेक्शन 26। अब बोला गया सर सेक्शन 26 ने ये बात तो बोल के छोड़ दी, बट प्लेंट को करने का प्रोसीजर क्या क्या, कैसे कैसे, कितनी कॉपीज जाएंगी, क्या क्या चीज प्लेंट के साथ जाएंगी, क्या कोर्ट सिस्टम करेगा, वो सारा कहां बताया गया प्रोसीजर्स ऑर्डर्स में। सर कितने ऑर्डर हैं? 51 ऑर्डर हैं। हर ऑर्डर के अंदर अपने सेवरल रूल्स हैं। जैसे अगर इसी वाले में बात करूं सर मैं, ऑर्डर 4 बोलता है डुप्लीकेट कॉपी जाएंगी, डुप्लीकेट का मतलब दो कॉपी जाएंगी प्लेंट की। सर ऑर्डर इसके बाद 6 बोलता है, ऑर्डर 7 मान लो आप, अभी मैं आपको बताऊंगा प्लीडिंग का अलग मतलब होता है। ऑर्डर 7 बोलता है सर प्लेंट का मतलब क्या होगा, what is the meaning of plaint, मैं अभी आपको बताऊंगा प्लेंट का मतलब, वैसे रिवीजन कर रहे हैं तो आपको पता भी होना चाहिए। सर ऑर्डर 8 बोलता है प्लेंट का अगेंस्ट WRITTEN STATEMENT क्या आएगी। ये ऑर्डर से ना प्रोसीजर बताते हैं ना, केस तो आपने बता दिया कि केस करेंगे, सिविल सूट करेंगे, बट वो केस कैसे चलेगा, कितनी स्टेजेस होंगी, pre trial stage, trial stage, post trial stage. क्या मैं बोल दूं सर पोस्ट ट्रायल स्टेज आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था, execution of decree, execution of decree is a post trial stage. Sir order 21 rule 11, sir हर उसके ऑर्डर्स हैं प्रोसीजर के और हर ऑर्डर के अंदर अपने रूल्स हैं। एक बात समझ में आ गई बच्चों को, बात समझ में आ गई। सर वहां सब्सटेंटिव पोर्शन है, सेक्शंस हैं, वो बताता है क्या पावर्स है, क्या लाइबिलिटीज है, कितना फाइन है, कितनी पनिशमेंट है, व्हाटएवर। अब सर यहां सेकंड पार्ट है, ऑर्डर्स बताते हैं। सर 51 ऑर्डर है, हर ऑर्डर के अपने सेवरल रूल्स हैं, हर ऑर्डर के अपने रूल्स हैं। जैसे अगर मैं बात करूं सर ऑर्डर 7 है प्लेंट के बारे में। अब सर इसी तरीके से ऑर्डर 7 के अंदर ना बहुत सारे आएंगे। ऑर्डर 7 रूल 1 आएगा सर स्ट्रक्चर ऑफ प्लेंट, क्या आएगा? स्ट्रक्चर ऑफ प्लेंट। ऑल्दो आपके सिलेबस में नहीं है बट समझाने के लिए समझा रहा हूं रूल्स अलग कैसे होते हैं। सर ऑर्डर 7 रूल 2 आएगा, कि सारे के सारे सूट्स ना हम एग्जैक्ट अमाउंट, एग्जैक्ट अमाउंट लिखेंगे। सर ये रूल 2 है, एग्जैक्ट अमाउंट लिखेंगे जनरली कि कितने रुपए का हम सूट कर रहे हैं। अगर मॉनेटरी सूट है तो, अगर मॉनेटरी सूट है तो एग्जैक्ट अमाउंट लिखेंगे, कुछ एक्सेप्शन है। जो ऑर्डर्स होते हैं, ऑर्डर्स कोर्ट के पास पावर होती है इसकी, कोर्ट के पास पावर। अगर ऑर्डर के ऊपर किसका कंट्रोल होता है? कोर्ट का। जैसे यहां पार्लियामेंट का कंट्रोल है सब्सटैंटिव पोर्शन पे, सेक्शंस पे, उसी तरीके से ऑर्डर के ऊपर किसका कंट्रोल है? ये मैंने लिखा तो है सामने, ये लिखा तो है 51 ऑर्डर, ठीक है जी। तो 51 ऑर्डर इनके ऊपर जनरली कोर्ट का कंट्रोल होता है, और कोर्ट भी कौन? हाई कोर्ट्स, हाई कोर्ट्स। और सर जो ऑर्डर के अंदर रूल्स होते हैं, रूल्स के ऊपर, ऑर्डर्स के ऊपर किसका कंट्रोल है? कोर्ट्स का कंट्रोल है। तो कंट्रोल कौन करता है सर? कोर्ट करता है। बात समझ में आ गई? तो मुझे लगता है sir substantive portion procedural law के बीच में डिफरेंस समझ में आ गया। और सीपीसी का भी एक बेसिक स्ट्रक्चर, 151 सेक्शन, 51 ऑर्डर, और हर ऑर्डर के अपने सेवरल रूल्स। सर इसी तरीके से यहां और भी आते जाएंगे। सर इसी तरीके से सब रूल 4, अगर मैं बात करूं आपको रूल 4 रिप्रेजेंटेटिव सूट बोलता है। सर बहुत डेप्थ में मैं फाइनल में करवाता हूं, हर एक रूल टिप्स पे है, हर एक रूल के बारे में नॉलेज है, जैसे प्लेंट की, रिटन स्टेटमेंट की, सब पता है सर, सबके बारे में नॉलेज है। बट आपका बच्चे हो सर, अभी आपके सिलेबस में जितना रेलेवेंट है उतना मैं करवाऊंगा। 11 क्लास, 11 क्लासेस मैंने सिर्फ रिवीजन रिवीजन की, 11 क्लासेस मैंने फाइनल के बच्चों के लिए रिवीजन रिवीजन की 11 क्लासेस और 2 आवर्स ईच, तो समझ सकते हो 22 घंटे तो मैंने रिवाइज करवाया। तो मैं फाइनल में 22 घंटे रिवाइज करवा दिया सीपीसी सीआरपीसी, तो 100 आवर्स 70 आवर्स अप्रोक्सीमेटली मैं उनकी रेगुलर क्लासेस लेता हूं कम से कम। तो वही चीज आपको समझाना चाहता हूं sir. Regulated by 2 laws, CrPC, IPC. Sir CrPC is a procedural law, कितने सेक्शन है? 484 सेक्शन है। कितने चैप्टर्स में डिवाइडेड है सर? 37 चैप्टर में। सर कितने चैप्टर्स हैं? 33 chapter, 511 section. But leaves apart अभी हमारा सिलेबस में जब आएगा, जब डे आफ्टर टुमारो, कल तो क्लास नहीं होगी, परसों क्लास होगी, उसके बाद मैं आपको डेफिनेटली पढ़ाऊंगा। सब्सटैंटिव लॉ मैंने आपको बताई थी सर, जो राइट्स और ऑब्लिगेशंस को बताएंगे, this is substantive law, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज आपके माइंड में ना कोशिश करूंगा सेट कर जाऊंगा सारा का सारा CIVIL PROCEDURE CODE का एक बेसिक स्ट्रक्चर सेट कर जाऊंगा। बट प्लीज बीच बीच में आप मैसेज मत करना, जैसे आपने कल किया ना बहुत अच्छा लगा, कल आप लोगों ने जैसे क्लास लिया ना दिल खुश कर दिया जी, दिल खुश कर दिया, दिल से दुआ निकली कि ये बच्चे जिंदगी में बहुत आगे तक जाएंगे। पेशेंस है, देखो कुछ भी चीज सीखनी है तो पेशेंस रखो अंदर, ठीक है। मैं स्पीड से भी बोलूंगा ना आपको समझ में आएगा, बट आपके माइंड में अपने क्वेश्चंस चलते रहेंगे, अपना पेशेंस डिगा दोगे तो कुछ नहीं आएगा। रेगुलर क्लासेस में आप पेशेंस खो दो, क्वेश्चंस पूछ लो, बट सर रिवीजन में आपको पेशेंस से बैठना होगा। अगर आप माइंड में क्वेश्चन लाते रहोगे, लिखते रहोगे, तो जो मैं बोल रहा हूं ना वो भी निकल जाएगा। तो पेशेंस के साथ बैठो, टाइम मिल जाएगा, समझ जाओगे आप, टेंशन ना लो। मैं उसके बाद आपको टाइम दे दूंगा टॉपिक के बाद। सर इसी तरीके से procedural law is the law which prescribe the procedure for the enforcement of the rights and obligations of the party. कैसे सर वो राइट और ऑब्लिगेशन जो सब्सटैंटिव लॉ ने लिखे हैं उसको एनफोर्स करेंगे, ठीक है जी।
उम्मीद है सब बच्चों को इतना बेसिक स्ट्रक्चर समझ में आया। फिर सर एक बात है ना, एक ऊपर रह गया शायद, एक लाइन रह गई, बच्चा बोलेगा सर ये कब से इफेक्ट में आया सर ये? फर्स्ट जनवरी 1909, तो अगले ही साल आ गया था। जनरल लॉ है, जनरल सिविल लॉ है। क्या मैं बोल दूं सर सिविल लॉ तो बहुत सारे हैं इंडिया में, सारे ही सिविल लॉ हैं। अच्छा एक क्वेश्चन मेरी सारे छोटे छोटे बच्चों से, मेरी सारे सीएस फैमिली से, एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम, सारे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों से क्वेश्चन, कंपनी जो एक्ट है हमारा, कंपनीज एक्ट है जो सर हमारा, सिविल है या प्रोसीजर, वो सॉरी क्रिमिनल है? ये तो मैंने आपको बता दिया सर, ये सब्सटेंटिव भी है सर, ये प्रोसीजरल भी है, दोनों है। बट मुझे मेरी फैमिली का बच्चा एक बात बताएगा सर ये सिविल है या क्रिमिनल है? एनीवन, एनीवन सर, एनीवन। अच्छा, और सारे, सारा मतलब हर बच्चा बताएगा जितना बच्चा है लाइव है, प्लीज यहां मैं आपको बोल रहा हूं आंसर दो, मैं वेट करूंगा, आंसर दो। चलो जी एक आंसर आया जी, हर्ष जी बोल रहे हैं बोथ। और बच्चा प्लीज फास्ट आंसर दो। Civil, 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 अरे भाई प्रोसीजर और सब्सटेंटिव दोनों है, मैं पहले, पहले बता चुका हूं ना। लायक बच्चा गौरव मंत्री सुधारो अपने आप को। बोथ, हर्ष जी बार बार, हर्ष मैंने पढ़ लिया आपका मेरे भाई, याद रहेगा आपका नाम। नीदा भी बोल रही है बोथ, मानसी भी बोल रही है बोथ, अनुभा सिंह भी बोल रहे हैं बोथ, अनंत जैन भी बोल रहे हैं बोथ। मानसी जी एक बार मैसेज किया करो, नॉट कंफर्म शायद बोथ, ये क्या मतलब हुआ? <laughs> एग्जाम में ऐसे लिख क्या हो गया answer? Both, civil, civil, both, civil. चलो जी, चलो जी, चलो जी, चलो बच्चों, आंसर इज बोथ। क्या मैं बोल दूं इट इज अ ब्लेंड और it is a mixture of both, क्योंकि सर बहुत सारी जगह आप देखोगे फाइन एंड इंप्रिजनमेंट, बहुत सारी जगह आप देखोगे फाइन एंड इंप्रिजनमेंट। और सर फाइन जहां आ गया, फाइन, फाइन भाई क्रिमिनल लॉ में लगता है फाइन, बता तो दिया मेरे भाई। तो both, it is a blend of civil and criminal, not exactly civil, not exactly criminal, it is a mixture of both. ध्यान रखना अपने लाइफ टाइम। तभी तो सर स्पेशल कोर्ट आई, नालायक बच्चे। कभी सुना है कौन सा स्पेशल कोर्ट का? सुना है कौन सा सेक्शन 435 का? हाँ जी सुना है। स्पेशल कोर्ट के पास ही तो जाते हैं ऑफेंसेस।
जो दो साल से ज्यादा वाले होंगे कहां जाएंगे, जो दो साल तक के होंगे अलग जगह जाएंगे। ना लायक बच्चे, किसी को नॉलेज लेनी है तो मेरा सीआरपीसी का फाइनल का लेक्चर देख लेना उठा के, आ जाएगी नॉलेज, ठीक है। चलो बढ़े आगे बच्चों। चलो सर ऑब्जेक्ट क्या है जी इसका, तो यही बात आप समझना सर, कंपनीज एक्ट दोनों है, सिविल भी है क्रिमिनल भी है। चलो जी, चलो जी, बच्चा बोल रहा है यस सर लिंकिंग हो गई अब। चलो जी Abhinav good. Object and scope of CPC, object and scope of CPC. चलो बच्चों अब अब प्लीज प्लीज देखो प्लीज अब शांत हो जाओ, अब मैं बोल रहा हूं, ठीक है। मैं चाहता हूं मेरी फैमिली के हर एक बच्चे को ना मेरी एक एक सेकंड का ना दिल में बस जाए वो बात जो मैं समझा रहा हूं ना, आप समझो उसको, प्लीज प्लीज बच्चे समझो, ठीक है। द ऑब्जेक्ट, देखो ऑब्जेक्ट क्या है सीपीसी लाने का, सीपीसी लाने का ऑब्जेक्ट क्या है सर, जो भी चीजें बाइफरगेटेड हुई पड़ी है ना, सिविल मैटर जो भी कोडिफाइड नहीं है, आप परेशान रहते हो, केस टाइम खिंचता रहता है, कोर्ट अपनी इनहेरेंट पावर लगाती है, तो उसको क्यों ना कोडिफाइड कर दिया जाए, सारे सिविल लॉज को कंसोलिडेट करके किसी ने लेके आ जाए। The object of the court generally to create jurisdiction. Sir jurisdiction create करना, while the rules indicate the mode in which the jurisdiction is to be exercised. बता देना सर, वही तो चीज बोली गई है। कल रात को होल नाइट आपका सारा क्लास कंप्लीट किए एंड फिर कमेंट किए एंड आप बैक भी करिए। मैं हर बच्चे को रिप्लाई करता हूं, मैं मैं चेक करता हूं, देखो मेरी फैमिली का बच्चा मेरे से कितना प्यार करता है। आप लोग नीचे कमेंट नहीं कर रहे हो कॉन्स्टिट्यूशन की तीनों क्लास के नीचे, बस एक ही बच्चे ने कमेंट किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। बट आप लोग कमेंट किया करो यार, मोटिवेशन देखो जैसे आपको हमसे हमारी बातों से मोटिवेशन मिलता है, ऐसे आपके कमेंट, आपके लाइक, आपका शेयर, वो चीजें ना हमें बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है। मतलब दिल से ना ऐसा लगता है बच्चों के लिए और मेहनत करो, एक ज्यादा और क्लास लगा दूं, कोई बात नहीं, बच्चा परेशान है, देखो मेरे दिल से बहुत दुआएं निकलेंगी। लेकिन अब अगर आप लोग है ना फिर पैसिव रहोगे ना कि ठीक है सर ने पढ़ा दिया हमने पढ़ लिया ठीक है, अगर आप इंटरेक्ट नहीं करोगे तो मतलब दिल से ना फिर यही होता है कि यार चलो बच्चा भी पैसिव है तो ठीक है, जितना पढ़ा दो बहुत है, जितना पढ़ा दो बहुत है। गुड, ठीक है जी। एक बच्चे आपने भी किया है बट और बच्चों ने भी किया। हाँ जी अभिनव, मैं आपका रिप्लाई नहीं कर पाया, जस्ट मैंने अभी क्लास स्टार्ट करने से पहले आपका देखा था, क्योंकि आज मेरा सुबह से वाईफाई इशू चल रहा है। इन बिटवीन अगर लेक्चर कट आउट हो जाए तो वेट करना, मैं अभी भी डिस्क्लेमर ले रहा हूं, इन बिटवीन अगर लेक्चर बंद हो जाए तो आप वेट करना कि सर दोबारा कनेक्ट होंगे, क्योंकि सुबह से बारिश चल रही है और वाईफाई इशू हो सकता है, सुबह से वाईफाई इशू था, अभी सुबह से मेल डाल डाल के कॉल कर करके अभी मैंने एक्टिव करवाया। अगर बीच में वाईफाई इशू हो जाए तो ये मत सोचना सर ने क्लास बंद की है, अपने आप बंद हो जाएगी क्लास। मैं दोबारा कोशिश करूंगा ऑनलाइन आने की, ठीक है। चलो तो सर जुडिक्शन का मतलब तो सब्सटेंटिव लॉ भी बताता ही सेक्शंस के अंदर, और सर रूल्स ऑर्डर भी बताता है कि उस जुडिक्शन को कैसे एक्सरसाइज करना है। चलो।
चलो जी, it neither affect nor supersede any. देखो वही बात तो मैंने आपको बोली थी। देखो ये एक जनरल लॉ है, अगर कोई भी लोकल लॉ, कोई भी स्पेशल लॉ जनरल मैटर्स के ऊपर, मान लो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कुछ और लिखा है और ये एक जनरल लॉ है, एक सिविल एक जनरल लॉ है, बट किसी और स्पेसिफिक एक्ट में, जैसे कंपनीज एक्ट में बोल दिया गया कि इन जनरल मैटर कहां जाएंगे जी, स्पेशल कोर्ट के पास, एनसीएलटी के पास। तो क्या सीपीसी ये बोल दे नहीं वहां क्यों जा रहे हैं, हमारे पास आने चाहिए, हमने पहले कोर्ट बनाई है, यहां आने चाहिए, ट्रिब्यूनल्स पे नहीं जाने चाहिए? क्या सीपीसी बोल सकता है? नहीं। अगर स्पेशल लॉ, कोई भी लोकल लॉ, कोई और प्रोसीजर्स, कोई और प्रोविजन बोलता है जो CIVIL PROCEDURE CODE से हटके है, तो सीपीसी बीच में नहीं आएगा, वो स्पेशल रूल ओवरऑल करेगा इस पे, ठीक है ना, वो किस पे आएगा, हटके। तो ये बात समझ में आ गई। तो जैसे कंपनीज एक्ट ने अपनी खुद की फोरम बना दी, ट्रिब्यूनल्स बना दिए, तो क्या सीपीसी बोलना स्टार्ट कर दे भाई हम हैं सबसे बड़े, हम तुम्हारे ऊपर ओवररूल करेंगे, सारे केस हमारे पास आएंगे, आपकी गलत है? नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन ने भी पावर दी है और यहां भी पावर मिली है कि सर अगर ऐसा है तो स्पेशल लॉ प्रिवेल करेगा इस जनरल लॉ पे। चलो जी, अगर जहां स्पेशल लॉ साइलेंट है, मान लो जहां कंपनीज एक्ट भी साइलेंट है किन्हीं मैटर्स को लेकर, कोई भी लॉ साइलेंट है, तो वहां कौन कोड अप्लाई हो जाएगा। बेस्ट एग्जांपल क्या मैं टोर्ट का बोल दूं, जहां लॉ कुछ नहीं बोलता, कोई स्पेशल लॉ, जैसे trademark, sir trademark act silent है तो टोर्ट मान लेंगे, अगर अनरजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है तो वहां भी एग्जाम्पल दिया था, पासिंग ऑफ का बेस्ट एग्जाम्पल मान के चलो ट्रेस पासिंग, अनरजिस्टर्ड ट्रेडमार्क, तो आप कहां आओगे सर, CIVIL PROCEDURE CODE में, एक जनरल कोर्ट में जनरल लॉ के पास आओगे। डन जी डन। चलो आगे बढ़ू जी। अब देखो कुछ दो तीन टर्म्स आपको ना समझनी जरूरी है। ऑल्दो ये मत मानना मैं अपनी बुक में, रेगुलर बुक में कॉज ऑफ एक्शन बस इतना सा बताता हूं, ये थ्री पेजेस का मैं समझाता हूं। एक क्लास पूरी टू आवर्स की, टू आवर्स की एक class, one class of two hours सिर्फ मैं कॉज ऑफ एक्शन पे लगाता हूं। तो ये मत मानना इतना सही है और सर बस इतना सा ही पढ़ाएंगे, रिवीजन में इतना है, क्योंकि मैं प्रिज्यूम कर रहा हूं आप लोग पढ़ के बैठे हो सारा। इधर ध्यान दो सारा, 200 प्लस आवर्स का मेरा JIGL है, 200 प्लस आवर्स। सो अपने एंड पे कोशिश करूंगा कुछ कुछ कम शब्दों में सब कुछ बोल जाऊं। हाँ मैं मीन नहीं, सीपीसी ही दोनों है, सब्सटैंटिव पोर्शन भी और प्रोसीजरल भी है। इधर ध्यान देगा सारा बच्चा। सर कॉज ऑफ एक्शन, पहली बात एक बात ध्यान से रखना, कोई भी सूट इंस्टीट्यूट करना है, पहली बात तो वर्ड मेरी फैमिली का बच्चा बोलेगा, thanks thanks everyone. Sir कोई भी सूट होता है ना, उसके लिए वर्ड क्या यूज होता है?
फाइल नहीं, फाइल तो अनपढ़ लोग बोलते हैं जो लेमैन है। सूट इंस्टीट्यूट करना। अपील के साथ क्या होगा सर? जैसे इसी एक्ट में आप पढ़ोगे section 96 to section 112, section 96 to section 112 बोलते हैं सर किसको? अपील प्रेफर। अब अपील कहां जाएगी? सिविल कोर्ट में जाए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाएगी, क्योंकि सिविल कोर्ट के पास तो अपीलेट पावर ही नहीं है। ओरिजिनल और अपीलेट पावर किसके पास है? मिनिमम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, फिर उससे ऊपर हाई कोर्ट, फिर उससे ऊपर सुप्रीम कोर्ट। तो यहां सारा बताएंगे sir, first appeal, second appeal always high court में जाएगी, सुप्रीम कोर्ट के पास अपील जाने की एक्सेप्शन है 109 टू 112 सेक्शन, ठीक है ना, वहां बात करेंगे। अब सर ऐसे ही एप्लीकेशन या पिटीशन के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं? फाइल। मेरी फैमिली के बच्चों को समझ में आया? मेरी फैमिली के बच्चों को समझ में आया कि sir cause of action order two rule two exactly नहीं बोलेंगे कि बस वो अपने आप में, हाँ वो बताता है बट अपने आप में नहीं है। इधर देखो, appeal prefer, application file, suit institute करना, प्लेंट फाइल करना, प्लेंट फाइल करना। क्योंकि एक बात ध्यान रखना, मेरी फैमिली का सारा बच्चा बहुत ध्यान रखना, बहुत बड़े लेवल की बात बता रहा हूं, शायद आप लोगों को समझ में आए और शायद ना आए, नहीं भी आई तो मेरा फाइनल करना, पहले तीन लेक्चर जाके रिवीजन के Drafting के देख लेना अगर जिस बच्चे को नॉलेज लेनी है। सर प्लेंट और सूट दोनों सेम चीज नहीं है। प्लेंट प्लस फ्यू कंडीशंस अगर मैं मिला दूं then is equal to suit होगा। कुछ इंडिया के एडवोकेट्स, कुछ, कुछ जूरिस्ट ये बात बोलता है प्लेंट और सूट एक ही बात है, बट मैं उनमें से हूं जो ये बोलते हैं जो एक बात नहीं है, क्योंकि एक प्रोविजन आपने पढ़ोगा dismissal, rejection of plaint, order 7 rule 11, एक रूल पढ़ना order 7 rule 11, rejection of plaint, इसका मतलब क्या है सर? प्लेंट रिजेक्ट होगी। अगर आप ये बोलोगे सूट और प्लेंट एक ही बात है तो कहां से रिजेक्शन ऑफ सूट वर्ड क्यों नहीं किया? लॉ मेकर ने ही वर्ड यूज किया है सेक्शन 27 में कि हम पहले स्टार्टिंग प्लेंट से करेंगे, सूट से नहीं, plaint. Sir rejection of plaint order 7 rule 11, suit word use नहीं किया, तो सूट अपने आप में प्लेंट नहीं होता। सूट प्लस कुछ 6-7 कंडीशंस होती हैं, वो अगर फॉलो हो जाएंगी then the plaint is equal to suit, ध्यान रखना। सर अब आप बोलोगे सर वो कंडीशंस क्या है? प्लीज मैं आप लोगों की क्लास में सारा नहीं बता पाऊंगा, जिस बच्चे को नॉलेज लेनी है वो तीनों क्लास मेरी, पहली तीन क्लास मेरी जाके फाइनल की प्लेलिस्ट शेयर कर दूंगा, देख लेना फर्स्ट 3 क्लासेस जाके, ठीक है। अब इधर ध्यान देगा मेरे साम-, सारे फैमिली का बच्चा। सर कॉज ऑफ एक्शन का मतलब क्या होता है? वो सारे फैक्ट वो सारे फैक्ट जो आपके साथ घटे हैं, जिनके ऊपर, जिसकी वजह से वो सारे फैक्ट, वो सारे एक्ट, वो सारा ओमिशन, वो सारा कंडक्ट, ध्यान से सुनो, वो सारे फैक्ट्स, वो सारा एक्ट, वो सारा ओमिशन, वो सारा कंडक्ट जिनकी वजह से आपके पास राइट टू स्यू आया है, आपके पास केस करने का अधिकार आया है, वो सारी चीजें जिससे आप बोल रहे हो कि सर मैं कोर्ट में प्रूफ कर दूंगा, जिनके लिए आप कोर्ट में जाके सबूत रखोगे, जिसकी वजह से आपके पास राइट टू क्लेम आया है, राइट टू रिलीफ आया है। सर सब कुछ यही होता है कॉज ऑफ एक्शन। इसी को चाहे आप पांच पेज में एलेबोरेट करते रहो। फिर मैं आपको बताऊंगा सर कॉज ऑफ एक्शन के अंदर ना मटीरियल फैक्ट लिखते हैं बस। मटीरियल फैक्ट कैसे फैक्ट होते हैं और हाई लेवल पे sir it is a facta probanda, not facta probentia. Sir facta probanda, अब बच्चा बोलेगा सर हमें तो समझ में नहीं आ रहा, हमारा सिलेबस में नहीं है। कोई बात नहीं, बस सुन लो। मटीरियल फैक्ट लिखते हैं कॉज ऑफ एक्शन में, ऐसे फैक्ट जिन पे आप रिलाई करते हो कि मुझे मेरी रेमेडी, मुझे मेरा क्लेम मिल जाएगा, जिसको मुझे ट्रायल पे जाके, देखो अभी ट्रायल स्टे स्टार्ट नहीं हुई है, ट्रायल कब स्टार्ट होगी मैं आपको समझाऊंगा। सर जिनको हम ट्रायल पे जाके प्रूफ करेंगे एविडेंस रख के, जिनके ऊपर विटनेस बुलाएंगे, जिन फैक्ट्स के ऊपर सबूत रखते हैं, वो सारे फैक्ट हमारे कॉज ऑफ एक्शन होंगे। कॉज ऑफ एक्शन बताना है, प्लस में इसके अंदर मटेरियल फैक्ट बताएंगे, प्लेंट की दो कॉपी देंगे और बताएंगे सर किन किन फैक्टों को हमें फ्यूचर में चलकर प्रूव करना है, और उन फैक्ट को बोलते हैं मटेरियल फैक्ट। और इसके अंदर क्या चीज डालेंगे सर, मटेरियल फैक्ट, और इसके अंदर हम बोलेंगे फैक्टा प्रोबेंडा। फैक्टा प्रोबेंडा का मतलब ऐसे फैक्ट जिसको हमें ट्रायल में जाके प्रूफ करना है, फैक्टा प्रोबेंशिया। जिन फैक्ट से हम प्रूफ करेंगे मटेरियल फैक्ट को, इट्स अ फैक्टा प्रोबेंशिया, और मटेरियल फैक्ट बोल देंगे facta probanda. After revision done, please make a video on how to write full answer. ठीक है जी, डेफिनेटली मैं हर क्लास में बोलता हूं, आज फिर बोल रहा हूं, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आई। तो वो सारे फैक्ट, वो सारी एलिगेशन जो आप लगा रहे हो, जिसमें आपको भरोसा है कि मैं फ्यूचर में प्रूफ कर दूंगा, जब सवाल उठेंगे मैं प्रूफ कर दूंगा, और जिनके ऊपर मैं सबूत रख दूंगा और जिनके मैं प्रूफ करके अपना क्लेम ले लूंगा, वो सारे फैक्ट जो प्लेंटिफ के लिए नेसेसरी है अपना केस को मजबूत करने के लिए या रेमेडी लेने के लिए। The cause of action refers to a set of facts और एलिगेशन। वो सारे सेट, वो सारा ग्रुप, वो सारा कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्ट्स, वो सारी एलिगेशंस, आरोप जो आपने लगाए हैं, that make up the ground for the law filing of the suit. तो जब तक आप सूट इंस्टीट्यूट नहीं कर सकते, प्लेंट फाइल नहीं कर सकते, जब तक आपके पास कॉज ऑफ एक्शन नहीं हो, जब तक आपके पास कॉज ऑफ एक्शन नहीं हो। लिमिटेशन एक्ट में भी बताई थी ना कॉज ऑफ एक्शन, आपने डिफॉल्ट कर दिया किसी ने आपका, मान लो, मान लो किसी ने आपका डिफॉल्ट कर दिया और उसकी वजह से पैसे नहीं दिए आपके, क्या आपका कॉज ऑफ एक्शन राइज हो गया? अभी तक तो बोल लो हो गया, पर प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसे नहीं होता। मान लो मैंने आपको फाइव लाख रुपीस दिए, आपको मेरे फाइव लाख रुपीस फर्स्ट सितंबर 2021 तक देने थे, आपने नहीं दिया, तो क्या मैं सेकंड ऑफ सितंबर वाले दिन केस कर दूं? वहां भी पढ़ा था ना, जिस दिन कॉज ऑफ एक्शन राइज होगा उससे नेक्स्ट डे, उस दिन को काउंट नहीं करते हम, पढ़ा था ना वहां भी। तो क्या मैं अगले दिन आपके अगेंस्ट सूट इंस्टीट्यूट कर दूं? लो बोलते नहीं।
पहले आपको प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, कॉज ऑफ एक्शन तब अराइज होगा। उस वाले केस के लिए बोल रहा है पर्टिकुलरली, हर केस में नहीं। अब आपको क्या करना होगा, एक लेटर ऑफ डिमांड, नोटिस हम बोलते हैं ना, नोटिस देना, एक महीने का टाइम देना, भाई आप मुझे मेरा पैसा दे दो वरना मैं आपके अगेंस्ट केस कर दूंगा। जब वो एक महीने का नोटिस आपने सेकंड फैब को दे दिया, सेकंड सितंबर को दे दिया, तो मैं बोल दूं सर थर्ड ऑफ अक्टूबर वाले दिन जब वो नोटिस का टाइम पीरियड खत्म, तब आप उसके अगेंस्ट केस कर सकते हो। बात आगे समझ? तो कॉज ऑफ एक्शन कब अराइज होगा? थर्ड ऑफ सितंबर। उसी तरीके से बोल रहे हैं सर, जब हमारा कॉज ऑफ एक्शन अराइज होगा उसी दिन से हमारा सूट का time period, limitation period start होता है। आज समझ में आ गया? चलो, और विदाउट कॉज ऑफ एक्शन आप केस नहीं कर सकते, तब तक आपके पास फैक्ट्स ही नहीं है। सा, सर सारे चैप्टर्स के रिवीजन होंगे ना, मैं तो हर क्लास में बता रहा हूं, मुझे नहीं पता कि बच्चा बार बार क्यों पूछ रहा है। अगर आप नए हो तो मेरी पहले वाली क्लासेस देखो, मैंने सब क्लासेस में बताया है कि मैं सारे चैप्टर्स के रिवीजन करवाऊंगा, इक्का दुक्का चैप्टर छोड़ूंगा, सोर्सेज ऑफ लॉ वगैरह जो मतलब प्योरली थ्योरेटिकल चैप्टर है वो चैप्टर नहीं करवाऊंगा, वो चैप्टर पढ़ते रहना, ठीक है। Cause of action is therefore by its very nature essential to civil suit. Highlight the word essential to civil suit. Since without a cause of action a civil suit cannot arise. चलो जी, चलो आगे बढ़ते हैं। Cause of action means every fact that would be necessary for the plaintiff to prove in order to support his right of judgment. Sir जो जरूरी है प्लेंटिफ को फ्यूचर में चल के कहां प्रूव करेगा, ट्रायल पे जाके, तो वो सारे फैक्ट जो ट्रायल पे जाके प्रूव करने हैं। चारवीं मैं ऑलरेडी आंसर दे चुका हूं, आई डोंट नो कि मतलब आपका मैसेज बाद में मुझे, आप एक बार में करके उसको क्लिक कर रहे हो बार बार या क्या कर रहे हो, मतलब मैं तो दो तीन बार भी हर क्लास में आंसर दे चुका हूं, मुझे एक बार करने दो, मैं करवा दूंगा एक क्लास हाउ टू राइट की, डोंट नो। मैं सीएमए इंटर में डील ही नहीं करता हूं Shivam, exclusive for CS, but बहुत जल्दी सीएमए में एंटर करूंगा अगर वक्त ने मेरा साथ दिया तो। चलो जी, कॉज ऑफ एक्शन समझ में आया। फिर बात आती है सर जजमेंट की। सर जजमेंट का मतलब ये है, जजमेंट होता है सर 200 पेज, 300 पेज, ऐसे जजमेंट होता है, ध्यान रखना बात। अब जजमेंट के अंदर बताया जाता है ग्राउंड्स और रीजन। भाई कोर्ट ने डिसाइड कर दिया तो वो ग्राउंड किन ग्राउंड्स पे जस्टिफिकेशन देना कि जज ने किन ग्राउंड्स पे इस मैटर को डिसाइड किया, वो सारे ग्राउंड्स, वो सारे रीजन कहां डाल देंगे जजमेंट में। Set out the grounds reason for the जज to have arrived at the decision, तो वो सारे ग्राउंड या डिसीजन डालना हमारा ऐसा काम है। चलो जी, लेकिन degree the decree is operative part of the judgment. Decree तो लास्ट में एक टाइप का सर्टिफिकेट सा होता है, बस एक पेज का, डेढ़ पेज, आधे पेज, बस। मेन तो जजमेंट होती है इतनी बड़ी जो हमें पढ़नी होती है, केसेस वो जजमेंट है। डिक्री तो एक लास्ट का एक तरह से मैं बोल दूं कंक्लूजन है, फ्रूट है सर, जो मेहनत करी है ना, जितना लंबा केस लेके चले हैं, लास्ट में परोस के देने वाला तो फ्रूट है डिक्री। और वो कैसे उतारा, कहां तक पहुंचे, क्यों गलत लगा, जज को क्यों आपका लगा, आपने जो गवाह रखे जज सेटिस्फाई नहीं हुआ, वो सारा क्या है जजमेंट, ठीक है, रीजन। चलो जी, decree section 2 subsection 2 decree.
डिक्री का मतलब सेक्शन टू सबसेक्शन टू बोलता है, थोड़ा सा मैं बताऊंगा, ऑल तो बहुत कुछ होता है डिक्री का मतलब, deemed decree, preliminary decree, final decree, बहुत कुछ है। नहीं नहीं बोल नहीं सकते बात। ऑर्डर और जजमेंट इज टोटली, या आप जबरदस्ती घुसाना चाहो तो घुसा सकते हो। नहीं भाई आयुषी गुप्ता जो भी हो आप, नहीं, ये किसने बोल दिया लाइक रिजोल्यूशन? रिजोल्यूशन तो डिक्री की तरह बोल सकते हैं, बट वो प्रोसेस की मोशन हुआ वो सारा जजमेंट बोल सकते हैं कि आप अगर आप डिक्री से रिलेट कर रहे हो तो रिजोल्यूशन को, जजमेंट से नहीं। अब देखो इधर ध्यान दो, डिक्री, अब पता नहीं जो आपको फैकल्टीज ने कैसे कैसे एग्जाम्पल दिए हैं, मैं सही बताऊं, ऑनेस्टली बताऊं, सच्चाई से, ये जो आपको रिलेट करके बताया गया है ना, प्योरली नॉनसेंस है ये। मतलब इस तरीके से सिविल लॉज, मतलब आप उन लॉज को, डिक्री को आप रिजोल्यूशन से, मतलब कोई तंती नहीं है बातों का। अब ठीक है, आपको जो पढ़ाया गया मैं आपको अभी गलत नहीं करना चाहता हूं, बट फाइनल में अगर आप मेरे साथ जुड़ोगे तो आपको पता लगेगा कि एक्चुअली में सिविल लॉज का मतलब क्या होता है, क्योंकि अब तो आप क्लास ले चुके हो। कोई बच्चा दिसंबर अटेम्प्ट वाला बैठा है कि चलो मैं रिवीजन से पढ़ के सेल्फ कर लूंगा, बात एक अलग है, बट जैसे मैं बोल रहा हूं आपको, बहुत बहुत गलत चीज है ये रेजोल्यूशन को डिक्री से जोड़ना। ठीक है, आपने जोड़ दिया, बहुत वेल एंड गुड है, आपने खुद से जोड़ा है, फैकल्टी के बताने से जोड़ा है, व्हाटएवर, बट ठीक है कोई बात नहीं, आपने जोड़ा है, आपने अच्छी चीज है। ठीक है, इधर ध्यान दो, द फॉर्मल, देखो डिक्री का मतलब क्या होगा, देखो डिक्री में ना एक बात बोली जाती है, फाइनली डिसाइड कर देना किसी मैटर को, फाइनली कॉन्क्लूसिवली डिटरमाइन, डिटरमाइन का मतलब क्या क्या है, डिसाइड कर देना एक तरह से, कॉन्क्लूसिवली उस केस को एडजुडिकेट कर देना, डिसाइड कर देना। बात समझ में आई सर? फॉर्मल एक्सप्रेशन रिटर्न में, ओरली नहीं होगा, रिटर्न में एक्सप्रेशन देंगे, अपने व्यक्त बिलीफ दिखाएगा जज, क्या एक्सप्रेस करेगा, फॉर्मली डिसाइड करेगा, एक्सप्रेस करेगा आपको रिटर्न में, ओपन कोर्ट में जजमेंट पास करेगा, आपको डिस्क्राइब करेगा कि ये आपका कंक्लूजन है। क्या एडजुडिकेशन? सर इस एडजुडिकेशन का मतलब होता है, एक बात सुनी होगी आपने कोर्ट में, तमाम सबूतों और गवाहों को मद्देनजर, इसके अंदर तीन चीजें छिपी हैं। जज, देखो कोई भी जज अगर पास करेगा ऐसी डिक्री जिसपे जज ने अपना विजडम, अपना दिमाग यूज नहीं किया है, पार्टीज ने मेयर सेट आउट कर लिया, बैठ के कंसेंट कर लिया और उसके ऊपर जज दे रहा है, तो वहां जजमेंट नहीं आएगी, बट डिक्री आएगी। बट वहां कोर्ट ने अपना विजडम यूज नहीं किया। क्या मैं बोल दूं सर इसका मतलब होता है एविडेंस को देखने के बाद, विटनेस को देखने के बाद, केस की मेरिट्स को देखने के बाद, प्लस कोर्ट अपना विजडम यूज करेगा, कोर्ट ने अपना दिमाग भी लगाया। तो तमाम सबूतों, तमाम गवाहों को मद्देनजर रखते हुए आज अदालत इस नतीजे पर पहुंची है। इसे सारी इंटरप्रिटेशन होती है इस वर्ड की, एडजुडिकेशन। तमाम सबूतों, तमाम गवाहों को मद्देनजर कोर्ट ने अपना विजडम भी यूज किया, अपना दिमाग भी यूज किया, और जो कोर्ट का प्रोसीजर चला, मेरिट चली, दोनों पक्षों ने अपनी बातें रखी, आ, उन सारी चीजों को, ठीक है। तो ये बोलते हैं sir formal expression of an adjudication, conclusively determine. एक बात ध्यान रखना आप, अब बच्चा बोलेगा सर इसका मतलब क्या है, क्या प्रिलिमिनरी डिक्री नहीं होती? ध्यान से ये बोल रहा है कि सर जो भी डिसाइड करोगे फाइनली डिसाइड करोगे the rights of the parties, लेकिन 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 ऑल और एनी। हो सकता है सर आपको ना पांच मैटर रखे थे, पांच मैटर आपको रखे थे sir, cause of action, allegations पांच मैटर पे लगाई गई थी, मटेरियल फैक्ट पांच मैटर्स के रखे थे, पांच, पांच मुद्दों के ऊपर जजमेंट आनी चाहिए थी, लेकिन कोर्ट ने अभी उनमें से तीन मैटर के ऊपर डिसाइड कर दिया और अभी दो रहते हैं, दो भी बैलेंस है, हो सकता है, पर जो तीन डिसाइड करे हैं ना वो फुल्ली कंक्लूसिवली, मतलब फुल्ली डिसाइड किए हैं, उनके ऊपर पूरी पूरी डिसीजन दिया है, पूरी पूरी जजमेंट दी है पूरी। लेकिन जो दो पेंडिंग है, एनी, एनी वर्ड की इंटरप्रिटेशन ही है, एनी, हो सकता है सारे के सारे, हो सकता है कुछ, लेकिन जो भी डिसाइड किया है कंक्लूसिवली डिटरमाइन किया, डिसाइड किया गया है, तमाम सबूतों गवाहों को मद्देनजर रखते हुए कोर्ट उसको फॉर्मली एक्सप्रेस करेगी, रिटर्न में एक्सप्रेस करेगी, फॉर्मली एक्सप्रेस करेगी सर उस चीज को रिटर्न में आपको देगी। बात समझ में आ गई? चलो, बोला गया बट सर डिक्री के अंदर कुछ चीजें इंक्लूड नहीं होती और कुछ डीम्ड भी होता है, बट मैं वहां नहीं जाने वाला। क्या चीज इंक्लूड नहीं होगी? Appeal lies as an appeal from an order. Sir in general appeal order के अगेंस्ट नहीं जा सकती, बट एक आएगा आपको आज ही मैं दिखाऊंगा ऑर्डर 35, जिसके अगेंस्ट अपील चली जाती है। ऑर्डर 35 बहुत सारे ग्राउंड्स हैं, बहुत सारे ग्राउंड्स हैं, चार पांच ग्राउंड जहां अपील चली जाती है। इन जनरल ऑर्डर के अगेंस्ट अपील नहीं जाती, बट जहां और अपील जाएगी as an appeal against order तो मान लेंगे वो हमारा डिक्री नहीं होगा। इन जनरल डिक्री के अगेंस्ट अपील जाएगी अनलेस लॉ मना करता है। तो देखो क्या बोला जाता है, डिक्री आई उसके अगेंस्ट इन जनरल अपील जा सकती है, अगर लॉ मना करता है तो नहीं जाएगी। फिर क्या बोला गया है सर, ऑर्डर, ऑर्डर के अगेंस्ट इन जनरल अपील नहीं जाएगी, बट अगर लॉ बोलता है जाएगी, यानी एक्सेप्शन केस में जाएगी, डिक्री में एक्सेप्शन केसेस में नहीं जाएगी अपील। समझ में आ गया? चलो फिर सर सेकंड पार्ट बोला डिसमिसल ऑफ द सूट, ये बोलते हैं सर ऑर्डर 9। अगर डिफेंड प्लेंटिफ नहीं आया, अगर प्लेंटिफ नहीं आया हियरिंग वाले दिन, अपीयरेंस, अपीयरेंसेस में पढ़ोगे आप, ऑर्डर 9 इज अपीयरेंसेस। अगर प्लेंटिफ नहीं आया तो कोर्ट चाहे तो केस, अगर डिफेंडेंट ने भी नहीं माना, डिफेंडेंट ने भी एलिगेशन नहीं मानी और प्लेंटिफ भी नहीं आया, तो कोर्ट क्या कर देगी, केस को डिसमिस कर सकती है, कोर्ट के पास पावर है डिसमिसल ऑफ द सूट। बोला गया dismissal of the suit word, फिर आप मेरे को गलत मत बोलना, वर्ड लिखा सूट, क्योंकि सर ये सूट बन चुका है, ट्रायल स्टार्ट हो चुकी है, प्लेंट जा चुकी है, सम्मन। देखो एक बात ध्यान रखना, सम्मन ही इशू जब होगा जब कोर्ट वो सारे पॉइंट्स को कंसीडर कर लेगी, and now the plaint is equal to suit. बता दूंगा मैं आपको एक लाइन में। चलो तो डिसमिसल ऑफ द सूट किया सर, प्लेंटिफ अपीयर नहीं हुआ डेट वाले दिन, प्लेंटिफ अपीयर नहीं हुआ, है ना सर। डीम्ड डिग्री वगैरह पढ़ते रहना। देखो क्या बोला गया डीम्ड डिग्री का मतलब रिजेक्शन ऑफ द प्लेंट। अरे यही तो समझा रहा था, मान लेंगे डिक्री है, बट ऑल्दो डिक्री नहीं होनी चाहिए, बट डिक्री का मतलब क्या होता है, अभी हमने ऊपर पढ़ा, डिक्री का मतलब क्या होता है जो अभी ऊपर पढ़ा, ध्यान से क्यों डीम्ड बोला गया है सर, कोर्ट ने अपना विजडम यूज किया, तमाम सबूतों गवाहों को मद्देनजर रखते हुए कोर्ट ने फाइनली डिसाइड किया है, रिटर्न में डिस्क्राइब किया है सर जो भी मैटर्स आपके उठे थे सर, प्लेंट में मैटर उठे हैं और हमने प्लेंट ही रिजेक्ट कर दिया, अभी तो सामने वाली पार्टी पे सम्मन ही नहीं गया था, अभी तो सम्मन ही नहीं पहुंचा, उससे पहले रिजेक्ट कर दिया कोर्ट ने, तो वर्ड लिखा है रिजेक्शन ऑफ प्लेंट, अभी सूट तो बना ही नहीं था।
उससे पहले ही प्लेंट में ही आपने कुछ चार, चार ग्राउंड, देखो रिजेक्शन ऑफ प्लेंट होता है तीन चार बातों पे, आपने कॉज ऑफ एक्शन नहीं डाले उसमें, प्रॉपर इनएडुकेट डाले, बहुत ज्यादा डाले, आपने कोर्ट फीस नहीं डाली, आपने सब्जेक्ट मैटर की आपने वैल्यूएशन नहीं की, तो जनरली बोल देते हैं कि सर लिमिटेशन पीरियड से बाहर था मैटर, तो रिजेक्शन ऑफ प्लेंट। लिमिट देखो वैल्यूएशन ऑफ सूट होता है अंडर सूट वैल्यूएशन एक्ट, आपने वो प्रॉपरली नहीं किया, आपने उस कोर्ट फीस उसके ऊपर प्रॉपरली नहीं दी, जुडिशियल स्टैंप पेपर है, कोर्ट फीस देने नहीं दी, आपने कॉज ऑफ एक्शन प्रॉपरली नहीं डाले उसके ऊपर, आपने लिमिटेशन पीरियड से बाहर सूट कर दिया, प्लेंट फाइल कर दिया, तो कोर्ट के पास पावर है रिजेक्शन ऑफ प्लेंट करने का, रिजेक्शन ऑफ प्लेंट। और पहला तो ऐसा मान लेंगे डिक्री है, बट ऑल द डिक्री नहीं है, क्योंकि डिक्री में तो सारे तमाम सबूतों को लेके कोर्ट बोलती है, बट यहां सबूत नहीं है, बट फिर भी कोर्ट बोल देगी, मान ली जाएगी सर डिक्री है बट नहीं है। तो क्या मैं, चलो अब ना इसको ना एक बार स्टार मानना, देखो मेरी आदत है वो इंटरप्रिटेशन करने की, वो चीज मुंह से निकलेगी निकलेगी। क्या रिजेक्शन ऑफ प्लेंट के अगेंस्ट क्वेश्चन मार्क मान लो, क्या रेस सब जुडाइस लग जाएगा, सेक्शन 11, सॉरी रेस जुडिकाटा, क्या रेस जुडिकाटा लग जाएगा? सर केस तो डिसाइड हो चुका है, सेम मैटर के ऊपर दोबारा क्या के, को, आ, केस जा सकता है, क्या लग जाएगा? क्वेश्चन मार्क है, आंसर निकाल के ले आना अगर आपको पता हो, अगर आपके मॉड्यूल में हो तो बहुत इजीली ले आओगे निकाल के। चलो any question within section 144, sir ये आपका सिलेबस का पार्ट ने बस डाल दिया। एप्लीकेशन फॉर रेस्टिट्यूशन मतलब रिस्टोरेशन, रेस्टिट्यूशन का होता है रिस्टोरेशन। आपको कोई भी राइट अफेक्ट हो गए थे, आपने एप्लीकेशन लगाई सर रिस्टोर कर दो, back to the same position कर दो, तो ऐसी एप्लीकेशन लगाई है और उसके ऊपर भाई आपको दूसरी पार्टी भले ही नहीं थी, अगर सिर्फ उस एप्लीकेशन के ऊपर उस क्वेश्चन रिस्टोरेशन ऑफ राइट को अगर एक्सेप्ट कर लेगा, उसके ऊपर जो डिसीजन पास किया गया, मान लेंगे डिक्री है बट एक्चुअली में डिक्री नहीं होती। चलो जी सर, जिसके फेवर में डिक्री आएगी क्या मैं बोल दूं? हम्म, हम्म, देखो एक मुझे ओपन करना पड़ेगा सर, एक तो पेज मुझे ओपन करना पड़ेगा, बहुत ध्यान से सर, एक मैं बोल रहा हूं सारे ना एक चार्ट में ख-, करवा जाऊंगा सब कुछ। देखो इधर देखो, ये मान लो फिलहाल के लिए मान लो डिफॉल्ट हुआ, और ऐसा डिफॉल्ट जिसको जो कॉन्ट्रैक्ट में नहीं आता, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट या किसी भी सिविल कोर्ट में नहीं आता मान लो, फिर आप कहां जाओगे? जनरल लॉ के अंदर, सीपीसी में आओगे जी आप मान लो, ठीक है जी। अब क्या हो रहा है जी, आप सीपीसी में आ गए, बहुत ध्यान से देखोगे, आपके साथ जिसके साथ गलत हुआ उस पार्टी का नाम क्या होगा?
अब क्या गलत हुआ है? आप थे, देखो मैं आपको प्रैक्टिकली एग्जांपल दे रहा हूं, सारा सेट हो जाएगा आज CIVIL PROCEDURE CODE दिमाग में, एग्जांपल ध्यान रख लेना। सर आप थे लैंडलॉर्ड, एक घर के मालिक, आपने ये घर दिया था इस पर्सन को, नालायक को घर दिया था, ये था टेनेंट, किराएदार, आप थे मकान मालिक। कितने दिन के लिए दिया था सर? एक साल के लिए रहने के लिए, ग्यारह महीने के लिए दिया था। ये नालायक कुछ दिन तो इसने इस घर का रेंट दिया, कुछ दो तीन मंथ तो रेंट दिया, उसके बाद डिफॉल्ट कर रहा है रेंट देने में। आफ्टर that rent देने में डिफॉल्ट कर रहा है। सारा बच्चा एक एक एग्जाम्पल ध्यान से समझ लो, लिखने की कोशिश मत करो कि भाग भाग के लिख देते हैं हम, ऐसा मत करो, बहुत ध्यान से समझ लो। पूरा सीपीसी आज एक, एक एग्जाम्पल में पांच मिनट में बेच दे जाऊंगा पूरा, ठीक है जी। दो तीन महीने आपने पेमेंट कर दी, उसके बाद कर दिया डिफॉल्ट, उसके बाद ये नालायक टेनेंट पैसे नहीं दे रहा। प्लेंटिफ ने उसको एक नोटिस भी भेजा, सर मेरे को पैसे दे दो वरना मैं केस कर दूंगा आपके अगेंस्ट, ये नहीं मान रहा। अब क्या होता है, अब क्या होता है, ये इसके अगेंस्ट जाता है सर कोर्ट में, तो इसको क्या बोल देंगे, कोर्ट में क्या फाइल करेगा इसके अगेंस्ट, प्लेंट। क्या फाइल करेगा जी, प्लेंट। ये यहां तक की जुडिक्शन मान लो, यहां तक जो पोर्शन मैंने हाईलाइट किया, ये, ये ये वाला पोर्शन प्लेंट। सर प्लेंट के लिए कहां, अच्छा सर ये प्लेंट के लिए ऑर्डर क्या है, ऑर्डर सेवन। स्ट्रक्चर ऑफ प्लेंट कहां बताया गया है, रूल वन में। ऑल्दो आपके लिए स्ट्रक्चर वगैरह है नहीं, प्रैक्टिकल नहीं है आपके लिए, तो उसमें प्लेंटिफ। अब सर प्लेंटिफ का कॉज ऑफ एक्शन क्या हुआ, मैं बता रहा हूं, आप आंसर मत लिखने करना, आप बस नोट करते रहो, ठीक है। प्लेंटिफ का कॉज ऑफ एक्शन क्या हुआ सर, रेंट नहीं दिया, बहुत ध्यान से देखना सर, मेरा रेंट नहीं दिया। और क्या हो सकता है sir cause of action, sir rent not paid, mesne profit, एक तरह से मैं बोल दूं रिलीफ भी होंगे, रिलीफ है ये, सर मेरा रेंट नहीं दिया, मुझे मना कर दिया, तो मैज, चलो छोड़ो यार, अब आप पूछोगे सर मेजने प्रॉफिट क्या होता है, फिर वो फाइनल वाले बच्चे समझ जाएंगे, मैं रिवीजन में नहीं समझा पाऊंगा फिर आपको। इधर ध्यान दो सर, एक तो मेरे को मेरा रेंट दिलवा दो, एक मेरी प्रॉपर्टी से इजेक्टमेंट खाली करवा दो। क्या मैं बोल दूं सर आपको रिलीफ भी लिखना पड़ेगा प्लेंट के अंदर, क्या आप रिलीफ चाह रहे हो और किन मैटर के ऊपर किन मैटर के ऊपर आप केस कर रहे हो, कॉज ऑफ एक्शन क्या है सर, वो फैक्ट बता दो आप, मटेरियल फैक्ट बता दो जिनके ऊपर आप केस कर रहे हो और जिनको आपको बाद में जाके ट्रायल के टाइम पे अगर आपका सूट इंस्टीट्यूट कर लिया गया तो बाद में प्रूफ करना है, सबूत दिखा के सर देखो रेंट एग्रीमेंट है, बट अभी आपको बस बताना है सर हमने रिटर्न में एग्रीमेंट किया था या कैसे एग्रीमेंट किया था, कॉज ऑफ एक्शन बताना आपको सर क्या हुआ, सर आप क्या क्या रेमेडीज चाहते हो, सर मेरा रेंट दिलवा दो, मुझे खाली, मेरे घर खाली करवा दो, दादा बन के बैठा घर भी खाली नहीं कर रहा है, तो क्या मैं बोल दूं आप इन ग्राउंड्स पे केस फाइल कर दोगे कोर्ट में, प्लेंट इंस्टीट्यूट कर दोगे। बात समझ में आ गई सर? किन किन चीजों में अभी तक मैंने आपको एक लॉ पढ़ा दिया सर, लिमिटेशन एक्ट का ध्यान रखना है, कोर्ट देखेगा जो आपने फाइल किया क्या लिमिटेशन एक्ट डाला है, क्या आपने उसके ऊपर sir cause of action properly डाला है, क्या सर आपने उसके ऊपर अपने रिलीफ डाले हैं, और चीज क्या सर आपने क्या उस सूट की वैल्यूएशन की है, सर वैल्यूएशन की है तो क्या आपने कोर्ट फीस पे की है। ये तीन चार चीजों का प्रैक्टिकली ग्राउंड पे बता रहा हूं सर, प्रैक्टिकली कोर्ट में यही चीज चलती है। क्या आपने कोर्ट फीस पे की है, क्या आपने इसके ऊपर वैल्यूएशन, हर सूट की वैल्यूएशन होती है, अलग से सूट वैल्यूएशन ऑफिस होता है हर कोर्ट में, क्या आपने इसकी वैल्यूएशन की है, क्या आपने इसका लिमिटेशन पीरियड के अंदर उस एक्ट को जाके पढ़ेंगे क्या आपने with in limitation period file किया है, क्या आपने जो कॉज ऑफ एक्शन डाला है प्रॉपरली डाला है, क्या आपने रिलीफ मांगे हैं। तो सर अगर इनमें से कोई भी ग्राउंड अगर हल्का आपने डाला है तो क्या मैं बोल दूं rejection of plaint, order 7 rule 11 अभी पढ़ाया था आपको, तो ये कैसे सूट बन गया, अभी तो प्लेंट इंस्टीट्यूट किया है। सर ऑर्डर 26 बोलता है कोई भी, सॉरी सेक्शन 26 बोलता है कोई भी सिविल सूट स्टार्ट करना है तो only only by way of plaint होगा। अब सर कोर्ट के पास गए, अब मुद्दा क्या आएगा सर, कौन सी कोर्ट के पास जाना है, अब मुद्दा क्या आएगा, कौन सी कोर्ट के पास जाना है। क्या आपने अपने सीपीसी में पढ़ा होगा जुडिक्शन, सर जुडिक्शन चेक करनी है कोर्ट की, बहुत प्रैक्टिकली बता रहा हूं, पूरा सीपीसी माइंड में सेट हो जाएगा। सर जुडिक्शन भी तो देखनी है ना, या ऐसे आप सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंच जाओगे, हाई कोर्ट के पास पहुंच जाओगे, डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास पहुंच जाओगे, सिविल कोर्ट के पास जाना है, कौन सी के पास, सिविल कोर्ट में भी आपको सर जूनियर डिवीजन में जाना है, सीनियर डिवीजन में जाना है, या सर उससे भी छोटे आपको स्मॉल कॉज कोर्ट में जाना है। कहां जाना है आपको, ये किस पे डिपेंड है सर, जुडिक्शन। तो क्या plaint file jurisdiction court check करा कि आपने विद इन जुडिक्शन रह किया कि नहीं किया। सर जुडिक्शन भी तीन तरीके की है हमारी, monetary jurisdiction, territorial jurisdiction. Jurisdiction jurisdiction है कम से कम कम से कम 10 से 12 घंटे लगते हैं सिर्फ जुडिक्शन जुडिक्शन पे समझाने में, 10 टू 12 आवर्स लगते हैं तीनों। बस देखने में तो एक एक लाइन है जो आप लोगों को बता दी गई है, बट एक्चुअली में इसके अंदर बहुत गहराई है, बहुत गहराई। और लास्ट है सर सब्जेक्ट मैटर जुडिक्शन। अब बच्चा मुझे बोलेगा सर एक पर्सन वाले जुडिक्शन भी होते हैं कि कौन कौन पर्सन आएगा, मैं नहीं मान रहा हूं क्योंकि सीपीसी ने वो रिकॉग्नाइज नहीं किया है, हमारे आईसीएसआई ने डाला है बट सीपीसी ने रिकॉग्नाइज नहीं किया है। सर इसके लिए सेक्शन आप लोगों ने आज तक सिर्फ 15 पढ़ा होगा, section 6, section 9, section 15। Territorial jurisdiction sir किन किन मैटर में, अगर सर इमूवेबल प्रॉपर्टी है, सर मूवेबल प्रॉपर्टी है या टोर्ट है।
सर रेजिडरी बोल लो, बोलने को बोल लो रेजिडरी, जो और पार्टीज। सर इमूवेबल प्रॉपर्टी को लेकर तीन सेक्शन लगेंगे हमारे, सेक्शन 16, सेक्शन 17, सेक्शन 18। सर टोट को या मूवेबल प्रॉपर्टी के मामले में लेके एक सेक्शन लगेगा सर हमारा सेक्शन 19। रेजिडरी वाले में जो कहीं भी नहीं बताया गया वहां कहां आएगा? सेक्शन 20 में। कहां आएगा सर वो? सेक्शन 20 सब सेक्शन 1 में। सेक्शन 20 सब सेक्शन 2 के अंदर बोला गया है बॉडी कॉर्पोरेट, एक तरह से मान लो बॉडी कॉर्पोरेट, कोई भी कंपनी है बॉडी कॉर्पोरेट के केस में क्या होगा, तो ये जुडिक्शन है हमारी। ध्यान से नोट कर लेना, पूरा सीपीसी एक चार्ट में आ जाएगा। सर पहली चीज आपको जुडिक्शन देखनी है, दूसरी चीज आपको एक तरह से मान लो कोर्ट फीस आपने पे की है कि नहीं किया, कोर्ट में आ रही, कोर्ट फालतू नहीं बैठा आपके लिए, वैल्यूएशन केस की की है कि नहीं की है, सर लिमिटेशन पीरियड के अंदर है कि नहीं है हमारा प्लेंट, सर क्या आपने कॉज ऑफ एक्शन प्रॉपरली डाले हैं, क्या आपने सर उसके अंदर अपनी रिलीफ प्रॉपरली मांगे है कि नहीं मांगे, अगर आप रिलीफ नहीं मांगोगे तो केस खत्म। इधर ध्यान दो सर, जुडिक्शन चेक कर ली, एक सेक्शन सारे बच्चों ने पढ़ा होगा सर, सेक्शन 10 रेस सब जुडाइस। फिर सर आप देखोगे सर सेक्शन 11 रेस जुडिकाटा, क्या सर वो सूट ऑलरेडी पेंडिंग तो नहीं है कहीं? सर अगर सेम मैटर सेम पार्टी किसी और कोर्ट में, सेम कोर्ट में अगर वो सूट पेंडिंग है और वो सूट जो जिस कोर्ट में पेंडिंग है वो कोर्ट भी कॉम्पिटेंट है और आप भी कॉम्पिटेंट हो, सर पेंडिंग सूट है तो कोर्ट उसको एंटरटेन, उसके ऊपर ट्रायल नहीं करेगी। ये मत बोलना कोई भी बच्चा सर उसको एंटरटेन ही नहीं करेगी, एंटरटेन कर लेगी लेकिन ट्रायल के लिए मना किया गया वहां, ट्रायल उसके ऊपर आगे नहीं बढ़ाएगी। सर ऐसे रेस जुडिकाटा, कहने का मतलब जो केस डिसाइड हो चुका है, जो किसी दूसरी कोर्ट ने, कॉम्पिटेंट कोर्ट ने केस को डिसाइड किया है। बट सर एक बात ध्यान रखना, ये जो केस पेंडिंग है, डिसाइड है, फॉरेन कोर्ट यहां नहीं आएगी, फॉरेन कोर्ट वाला नहीं आएगा, except foreign court, except foreign court. एक बेसिक स्ट्रक्चर समझ में आ गया। देखो होते तो और भी बहुत कुछ है, होता तो और भी बहुत कुछ है, बट अभी आप लोगों को ना समझ में नहीं आएगा कि अगर ये जो प्रोसीजर तो अंडर सीपीसी, क्या सारे प्रोसीजर, प्रोसीजर अंडर सीपीसी जो भी होने थे, प्रोसीजर अंडर सीपीसी आपने फॉलो कर लिए। बेस्ट एग्जांपल दूंगा, for example, for instance section 80, अब आगे मैं सी वगैरह नहीं लगा रहा हूं, इसके अंदर नोटिस जाता है अगर आप किसी भी गवर्नमेंट अथॉरिटी के अगेंस्ट, गवर्नमेंट अथॉरिटीज के अगेंस्ट, पब्लिक अथॉरिटी के अगेंस्ट अगर आप केस कर रहे हो, मान लो स्टेट के अगेंस्ट केस करना है, तो पहले प्रायर नोटिस जाएगा उस डिपार्टमेंट को कि सर आपको इतना टाइम दे रहे हैं, हम आपके अगेंस्ट केस करेंगे। ऐसे ही सर रिप्रेजेंटेटिव सूट भी, आपने एक चीज सुनी होगी रिप्रेजेंटेटिव सूट, कंपनी लॉ में पढ़ोगे क्लास एक्शन सूट। इस वाले केस में भी सर पहले जो भी पार्टीज रिप्रेजेंटेटिव होंगी ना, जिनके बेस पे आप केस करो, उन सारी पार्टीज को नोटिस जाता है। उम्मीद है सारे बच्चों को सर पूरा समझ में आया। अगर कोर्ट सेटिस्फाई हो जाएगी कि सर ये सारे ग्राउंड सही हैं, नाउ अब now the plaint is equal to suit.
Now the plaint is equal to suit. तो प्लेंट प्लस ये सात आठ ग्राउंड जो भी मैंने आपको अभी के लिए बताए हैं, जब ये सारे सेटिस्फाई हो जाएंगे, हाँ सर जुडिक्शन में भी है, हाँ सर कहीं पेंडिंग भी नहीं है सेम मैटर, हाँ सर सेम मैटर डिसाइडेड भी नहीं किया गया है, सर जो भी प्रोसीजर फॉलो करना था वो फॉलो कर लिया है, सर लिमिटेशन पीरियड के एक्ट में भी नहीं है, लिमिटेशन बार्ड भी नहीं है, सर वैल्यूएशन भी प्रॉपरली है, सर कोर्ट फीस भी प्रॉपरली दी है, सर प्रॉपरली ड्राफ्ट किया गया है, इसके अंदर कॉज ऑफ एक्शन भी प्रॉपरली डाले हैं, सर रेमेडी भी प्रॉपरली मांगी गई है, प्रेयर प्रॉपरली किया गया है, तो now the plaint is equal to suit. अब बोल सकते हैं प्लेंट सूट के इक्वल है। नाउ इंस्टीट्यूशन ऑफ प्लेंट का केस। अब क्या होगा सर? अब बोला जाएगा सर आपने प्लेंट कर दी, इसको जाएगा सम्मन। किसको जाएगा सम्मन? दूसरी पार्टी को क्या बोल देंगे अब इस केस में हम? डिफेंडेंट। क्या बोल देंगे? डिफेंडेंट। सारा बच्चा मुझे बताएगा क्या बोल देंगे? डिफेंडेंट। लिखो मत, बस समझ लो, डिफेंडेंट। अब सर इसको सम्मन जाएगा, सम्मन किस सेक्शन में जाता है बहुत ध्यान से देखना सर, सेक्शन 27, सेक्शन 28, सेक्शन 29। अब मैं ये नहीं बताने वाला हूं 28, 29 में क्या लिखा है, बट इतना याद रख लो, जब इंडिया से बाहर जाएगा 29, जब इंडिया के अंदर किसी और जगह जाएगा, कहने का मतलब किसी और जगह अगर वो रहता है उस स्टेट में नहीं 28, और अगर सर 27 एक नॉर्मल सम्मन, सम्मन जाएगा। सम्मन जाने के दो पर्पस, ध्यान से सुनेगा सारा मेरी फैमिली का बच्चा, सम्मन जाने के दो पर्पस, सम्मन जाने के दो पर्पस होते हैं जी। एक तो पार्टीज को बोलना आप अपने डिफेंस में रिटन स्टेटमेंट फाइल करो। कब फाइल करो सर वो रिटन स्टेटमेंट, यानी डिफेंस स्टेटमेंट बोल लो, डिफेंस में कौन फाइल करेगा ये। और सर दूसरा पर्पस, सेकंड पर्पस क्या है, आपको अपीयर होना है, न्योता जा रहा है सर, शादी होगी वहां कोर्ट में, उसके लिए आपको एक कार्ड जा रहा है, आपको बुला रहे हैं आओ, और साथ में पैकेट एनवेलप लेके आना पैसों का, मतलब वहां आओ रिटन स्टेटमेंट दो कि आप भाई ऐसे ऐसे आए, अच्छे अच्छे कपड़े पहन के आओ। कहने का मतलब क्या है, आपको अपीयर भी होना है और आपको अपने डिफेंस में स्टेटमेंट। सर कितने दिन में? जनरली 30 डेज। अगर सम्मन में कुछ और नहीं लिखा है तो बात एक अलग है, बट जनरली 30 डेज। सर क्या एक्सटेंशन हो सकती है? डिसाइडेड केस है, यस 90 डेज तक हो सकती है, but on sufficient ground, but आपके सिलेबस में नहीं है फिलहाल, मान लो 30 दिन। अब सर हम बोलेंगे सर अपीयरेंसेस के लिए ऑर्डर सारे बच्चों को याद करना है, order 9। Sir written statement के लिए ऑर्डर होता है ऑर्डर 8। सर सूट के लिए प्लेंट फाइल करने के लिए ऑर्डर 7, और जो plaint plus written statement, plaint plus written statement, मैं इस कंबाइंड को बोल दूंगा pleading. Plaint plus written statement को बोलते हैं प्लीडिंग। प्लीडिंग के लिए होता है sir order number 6, order number 7 plaint के लिए, ऑर्डर नंबर 8 रिटन स्टेटमेंट के लिए। सर इसके बाद जब आप पार्टी आएगी और नाउ अपीयरेंसेस के बाद जब पार्टीज अपीयर करेगी, सर ऑर्डर नंबर 9 में जब पार्टीज अपीयर करेगी, ऑर्डर नंबर 9 में पार्टी अपीयर करेगी, इस स्टेज के बाद बोल देंगे sir trial stage start. Start हो गई सर हमारी ट्रायल स्टेज। तो there are 3 stages in a suit, 3 stages in a suit, 3 stages है सर सूट के अंदर, 3 स्टेजेस ऑफ सूट। किसी भी केस के सिविल सूट के 3 स्टेजेस होती हैं सर। पहली स्टेज क्या है? प्री ट्रायल स्टेज। फिर क्या है सर? ट्रायल स्टेज।
फिर क्या है sir, post trial stage. Sir pre trial stage को ना हम बोल सकते हैं प्लीडिंग स्टेज। क्या बोलते हैं? Pleading stage. प्लीडिंग, प्लीडिंग का मतलब कौन सी सर? जो हमने अभी पढ़ा है ना ऑर्डर 6 में, और ऑर्डर 6 क्या बोलता है sir? Plaint plus written statement, जिसके अंदर प्लेंट भी फाइल किया हो और पार्टी ने अपनी written statement, it's a pleading stage. Sir फिर सम्मन भी इसके अंदर ही वैसे मान लो, एंड देन ट्रायल स्टेज सब ऑर्डर 9 जब आप अपीयरेंसेस करोगे, जब अगर सर आप ऑर्डर 17 अगर वो केस क्या हो जाएगा आपका, तारीख पे तारीख एडजर्नमेंट ऑफ प्रोसीडिंग्स एडजर्न हो जाएगा। या फिर आप इसके अंदर जब आप एविडेंस रखोगे, जब सर आप अपने, आ, विटनेस रखोगे, जब उन विटनेस की क्रॉस एग्जामिनेशन होगी, सर AFFIDAVIT रखोगे, ऑल्दो यहाँ AFFIDAVIT भी जाता है, कभी बच्चा बोले सर AFFIDAVIT तो आपने बताया नहीं प्लेंट के साथ, यहाँ AFFIDAVIT भी जाएगा। तो प्रोसेस जब ट्रायल स्टेज चलेगी तो मतलब सर कोर्ट दोनों पार्टीज को, पक्षों को हक देगा अपने अपने सबूत रखने का, अपने अपने गवाह देने का, दोनों को एग्जामिन करेगा, एंड देन फाइनली सर यहाँ जजमेंट पास करेगा, एंड देन लास्ट में डिक्री पास करेगा। और सर डिक्री को फिर एग्जीक्यूशन करवाएंगे हम, एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री, जो डिक्री पास हुई है उसको एग्जीक्यूट करेंगे, वो कहां जाएगा सर हमारा ऑर्डर 21 रूल 11। अब मुझे बताओ सर क्या पूरा का पूरा केस का स्ट्रक्चर समझ में आया? अब जब ये प्रोसीजर आएगा ना तो मैं थोड़ा स्पीड से चल पाऊंगा। क्या समझ में आ गया? अब मैं आपको ना एक एक पॉइंट लेफ्ट में बताता जाऊंगा और सब्जेक्ट को आगे बढ़ाता जाऊंगा। मान लो सर हमने बोला डिक्री आई, जजमेंट आई, जिसके फेवर में डिक्री आई, जिसके फेवर में डिक्री आई, डिक्री होल्डर, जिसके फेवर में आई, जिसके अगेंस्ट आई जजमेंट डेटर, जजमेंट डेटर, समझ में आ गई, जिसके अगेंस्ट आई। अब सर डिक्री होल्डर है या जजमेंट डेटर है, डिक्री होल्डर क्या करेगा, इसको एग्जीक्यूशन की एप्लीकेशन लगाता है, और ये पार्टी क्या करेगी सर, ये भी और करना चाहे तो ये भी, अगर ये सेटिस्फाई नहीं है, इसने 5 रिलीफ मांगे थे, कोर्ट ने इसको बस 2 ही रिलीफ दिए, ये सेटिस्फाई नहीं है सर कोर्ट के ऑर्डर से, तो क्या मैं बोल दूं ये भी अपील में जा सकता है, कोई भी जा सकता है अपील में, ये भी जा सकता है और ये भी अपील में जा सकता है, कोई भी जा सकता है। इसके अगेंस्ट आया तो ये अपील में जाएगा, ये भी अपील में। और अपील करने की जो पावर है, मिनिमम जो पावर अपील करने की sir civil court junior division तक, सीनियर डिवीजन तक कोई पावर नहीं है। जो मिनिमम पावर है वो दी गई है सर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास 2 पावर है सर, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास 2 पावर होते हैं, एक तो ओरिजिनल जुडिक्शन, केस ओरिजिनल भी आ सकता है, वो कैसे पता लगेगा सर आपका, सब्जेक्ट मैटर के ऊपर बेस होता है प्लस पेक्यूनरी जुडिक्शन के ऊपर बेस होता है। ओरिजिनल जुडिक्शन भी है सर इसके पास और अपीलेट जुडिक्शन भी है।
सर हाई कोर्ट, इसके बाद अपील जाएगी, second appeal is always high court, और थर्ड अपील बोल सकते हैं सुप्रीम कोर्ट, बट बहुत रेयर केसेस में जाती है सुप्रीम कोर्ट। बात समझ में आ गई सर? अपील के प्रोविजन हम कहां पढ़ेंगे? Section number 96 to section 10112, order 44, order 45, order 46, order 47। उम्मीद है सर ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया। फिर क्या होगा सर, यहां के बाद है ना तीन तीन चीजें होती हैं सिविल कोर्ट में। सिविल केसेस के बता रहा हूं अभी, क्रिमिनल के नहीं बता रहा हूं। क्रिमिनल में अलग सेक्शन चलते हैं, सेक्शन 113, सेक्शन 114, सेक्शन 115। सर उस सेम मैटर को आप REFERENCE में लेके जा सकते हो। इन बिटवीन अगर पेंडिंग केस है तो कोर्ट, हायर कोर्ट को, अपनी से हाई कोर्ट को REFERENCE, सर इस ये हमारा कोई भी मैटर फंसा हुआ है, ये इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ को लेके सर कोर्ट को लगता है कि कुछ गलती ना हो जाए, नॉन अवेलेबल केसेस में REFERENCE लगा सकती हैं। सर सेम मैटर को आपने पास कर दिया, सेम कोर्ट के पास आप रिव्यू एप्लीकेशन लगा सकते हो। सर आपने पास तो कर दिया, एक बार आप दोबारा देख लो, कुछ अर्थमेटिकल एरर हो गया है सर, फैक्ट की कुछ गलती नहीं है, लॉ की कुछ गलती है। Section 115 revision, reference review revision. Revision का मतलब होता है डिसाइडेड केस, हाई कोर्ट अपनी जो छोटी कोर्ट है उनसे नीचे वाली कोर्ट उनके पावर मंगवा सकती है डॉक्यूमेंट्स और चेक करेगी आपने कोई गलती तो नहीं कर दी, इरेगुलरिटी तो नहीं कर दी। रिवीजन जनरली लगती है सर इरेगुलरिटीज के ऊपर, irregularity of powers, irregularity of powers. Sir आपके पास पावर नहीं थी फिर भी आपने एक्सरसाइज किया, पावर थी फिर भी आपने एक्सरसाइज नहीं किया, पावर थी पर उससे बियॉन्ड जाके एक्सरसाइज किया। सर आपने प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस को फॉलो नहीं किया, प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस को फॉलो नहीं किया, रीजनेबल अपॉर्चुनिटी देनी थी सर, उसके गवाह आपने अच्छे से नहीं लिए, सबूत अच्छे से नहीं लिए, सम्मन अच्छे से नहीं दिया। क्या मैं बोल दूं पूरा का पूरा सीपीसी आपके सामने मैंने मात्र 10 मिनट में बोल दिया। अब इन्हीं को ही तो अंदर समझना है, इन्हीं को ही तो अंदर समझना है, अब इन्हीं को ही तो अंदर समझना है। मुझे बता दो फटाफट से कि हाँ सर समझ में आ गया पूरा सीपीसी। मैं ये नहीं बोलूंगा एक एक वर्ड, बट एक बेसिक फंडा क्या चलता है, कैसे REFERENCE रिव्यू रिवीजन में जाएंगे, कब सर वो सारा पोस्ट ट्रायल स्टेज है, एग्जीक्यूशन करवाना, अपील में जाना, REFERENCE में जाना, रिव्यू में जाना, रिवीजन में जाना, सब कुछ पोस्ट ट्रायल स्टेज है। SLP में जाना, स्पेशल रिपीटिशन, सर रिट में जाना, रिट में तो एक अलग ही चीज है। देखो रिट तो मैंने आपको खैर बता दी, तो यहां मत इसको ऐड करना प्लीज। तो it's a post trial stage. क्या अब सीपीसी आपको ऐसा लगता है कि सर अब अपने फ्रेंड्स को बोलना जो नलायक क्लास नहीं ले रहे हैं कि सर सीपीसी एक लाजवाब, एक इतना खूबसूरत ड्राफ्ट किया गया है कि मतलब सीपीसी के अंदर ना बहुत कुछ छिपा है, बहुत कुछ छिपा है, बट हम अपने जुडिक्शन के अंदर रह के उन सारी चीजों को कवर करने की रिवीजन चल रही है। क्या मैं बोल दूं सर कि मजा आ गया?
मुझे आंसर देंगे बच्चे कि हाँ सर समझ में आया है हमें, क्योंकि आज मैंने पूरा सीपीसी का एक स्ट्रक्चर बता दिया आपको जो हमें पढ़ना है। बस बस ये मुझे पढ़, पढ़ाना है, इससे ज्यादा मैं बस एक दो और पढ़ाऊंगा, right against, uh, suit against minor और कॉर्पोरेट बॉडी, बस और कुछ नहीं पढ़ाने वाला। ये मुझे सीपीसी में पढ़ाना है और यही सीपीसी है, है बहुत कुछ, बस एक बेसिक स्ट्रक्चर ये है जो रिवीजन में कवर करवाना है। फटाफट आंसर दो मुझे। चलो जी, जजमेंट डेटर हो गए। ऑर्डर का मतलब फॉर्मली एक्सप्रेस करेंगे, बट यहां वर्ड एडजुडिकेशन नहीं है, क्योंकि सर ऑर्डर आपने सबने देखा होगा इंटरलोकेटरी, इंटरिम ऑर्डर भी आ सकता है, तो वहां कोर्ट को जरूरी नहीं है सबूतों को मेरिट्स के बेसिस पे ही करे। सर समझ में आया है, यस सर मजा आ गया, गुड। यही तो सीपीसी है। अब यही सब कुछ कल मैं आप लोगों को वहां दिखाने वाला हूं सीआरपीसी में कैसे केस होगा, तो कल मैं बता दूंगा। बच्चा बोल रहा है मैं, मैं, हमें मेल आ गया है, कोई बात नहीं, मैं आपको बता दूंगा। अगर आप लोग वो एक्चुअली में मेरा ही वेबिनार है कि किसी और का है, मुझे नहीं पता अभी कौन सा मेल आया। चलो जी, तो ऑर्डर मैंने आपको बताया था ना, नॉन अपीलेबल ऑर्डर। तो ऑर्डर हमारे फाइनल भी हो सकते हैं और ऑर्डर हमारे नॉन फाइनल मतलब इंटरिम भी हो सकते हैं। अपील जनरली ऑर्डर्स के अगेंस्ट नहीं लगेगी, डिक्री के अगेंस्ट जनरली अपील लग जाती है। अभी तो मैंने सेक्शन 113 बताया ही नहीं, आप बोलो रिपीट कर दो, मैंने तो बस एक स्ट्रक्चर बताया, अभी तो मैं पढ़ाऊंगा उसको, अभी रिपीट क्या करूं मैं। REFERENCE है वो तो REFERENCE, पेंडिंग केस है अभी तो। लोअर कोर्ट अपनी हायर कोर्ट से क्या करती है, हायर कोर्ट से बोलती है सर कोई भी question of law, question of, question of law के ऊपर केस उठा है, और क्वेश्चन ऑफ लॉ भी ऐसा वैसा नहीं है, validity of law, question of law भी कौन सा है, वैलिडिटी ऑफ किसी भी ऑर्डिनेंस की वैलिडिटी, सर वो वैलिड है कि नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल ग्राउंड पे सर वो इनवैलिड है, सर किसी भी लॉ की वैलिडिटी पे, किसी रेगुलेशन की वैलिडिटी पे, और लोअर कोर्ट को लगता है कि हाँ सर कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं गलत है, लोअर कोर्ट को भी अपना ओपिनियन है कि वो गलत है, और लोअर कोर्ट को लगता है कि सर यहां हाई कोर्ट के इन्वॉल्वमेंट जरूरी है, कब बट आएगा जब मैं बताऊंगा। फाइनल में और ज्यादा दिल कर रहा है कि सर और ज्यादा डेप्थ में पढ़ना है, तो मैंने फाइनल में कुछ 2 घंटे की, सिर्फ 2 आवर्स की, ज्यादा नहीं, 2 घंटे की रिवीजन वीडियो, रिवीजन बोलूंगा मैं, फुल फ्लैश वीडियो नहीं, क्योंकि फुल फ्लैश तो 5-6 आवर्स मैंने उस पर लगा रखे हैं, तो वो जाके एक बार आप देख लेना। इन 3 सेक्शन पे 2 घंटे की एक रिवीजन वीडियो डाली हुई है, मैं आपको वीडियो नंबर भी दिखा दूंगा, आज शेयर कर दूंगा आपके, मैं सारा टॉपिक भी डाल रखा है, तो वो जाके आप देख सकते हो। रिवीजन मैंने कुछ 2-3 घंटे में करवाया हुआ है ये REFERENCE रिव्यू रिवीजन।
इधर देखो कौन कौन से ऑर्डर अपीलेबल है सर, इन जनरल तो उन्होंने अपीलेबल, बट 104 बोलता है सर कुछ ऑर्डर्स अपीलेबल भी हो सकते हैं। कौन से? सेक्शन 35 ए के अंदर स्पेशल कॉस्ट के लिए। अब देखो अंदर मैं नहीं समझाने वाला हूं, बस पढ़ लो, बहुत टाइम लगता है अंदर समझाने में, बस आप ये पढ़ लो। सेक्शन 35 ए के अंदर ऑर्डर, 91, 92 के अंदर, 95 के अंदर कोई ऐसा जो आपने फाइन, डिटेंशन, अरेस्ट वारंट अगर कोई भी ऑर्डर पास किया था उसके ऊपर, लेकिन एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री वाला नहीं। एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री के लिए देखो आप कोर्ट में एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री के लिए अप्लाई करोगे जिस, जिस कोर्ट ने पास किया है, जो मैंने आपको समझाया था ना, जिस कोर्ट ने पास किया है ना ये वाला, आप कोर्ट में एप्लीकेशन लगाओगे किस कोर्ट में? जनरली जिस कोर्ट ने डिक्री पास की थी, जिस कोर्ट ने डिक्री पास की थी उस कोर्ट में अप्लाई करोगे सर एग्जीक्यूट कर दो, और जो आपने अप्लाई किया उसके अगेंस्ट कोर्ट ऑर्डर देता है एग्जीक्यूशन ऑर्डर। जो ऑर्डर देगा वो कौन सा ऑर्डर होता है? एग्जीक्यूशन ऑर्डर। तो उसके लिए बोल रहे हैं सर यहां एग्जीक्यूशन ऑर्डर नहीं आएगा कि आप एग्जीक्यूशन ऑर्डर के अगेंस्ट अपील में नहीं जा सकते हो। कि पता लगे सर आप ये बोल दो सर एग्जीक्यूशन ऑर्डर कि कोर्ट ने इंपोज किया है। देखो एग्जीक्यूट कैसे करता है कोर्ट, जनरली कोर्ट एग्जीक्यूट कैसे करेगा? अगर आपके पैसे देने और सामने वाला बंदा नहीं दे रहा, पता है कोर्ट क्या बोलेगा? उठा लाओ उसको, जेल में डाल दो, इंप्रिजनमेंट, डिटेन कर लो सर, अरेस्ट कर लो, उसकी इमूवेबल प्रॉपर्टी मूवेबल प्रॉपर्टी को आप अपने पास फॉर जब्त कर लो सर, उसको ऑक्शन में सेल करवा दो, उसकी उस प्रॉपर्टी को बिकवा दो और जो पैसा आएगा उससे निकलवा लो। तो कोर्ट निकलवाने के लिए पैसा एग्जीक्यूशन डिक्री पास करता है, उस डिक्री के अगेंस्ट आप अपील में नहीं जा सकते। कभी पता लगे उसके अगेंस्ट भी सर बोल दो ऐसे ऑर्डर है ना, ये भी तो अपना में इंपोज कर रहे हैं पैसा, सर आपकी प्रॉपर्टीज को डिटेन कर रहे हैं, आपको जेल में डाल रहे हैं, तो इसके अगेंस्ट एग्जीक्यूशन ऑर्डर, यहां तो आपको समझ में नहीं आएगा, प्रैक्टिकली मैं बोल रहा हूं उस एग्जीक्यूशन ऑर्डर के अगेंस्ट आप केस में अपील में नहीं जा सकते क्योंकि आपका सिलेबस नहीं है। फाइनल में आप समझ जाओगे कि सर अपने आप में एग्जीक्यूशन में तो डिटेन करते हैं ना, आपको जब हम बोल रहे हैं जेल में डाल दो जब तक पैसा नहीं देगा, इन जनरल तो जेल नहीं है, बट अगर आप पैसा नहीं दे रहे हो तो जेल में डाल दो। तो वो बोला जा रहा है कि वो डिटेंशन को मत, मत मान के चलना उस ऑर्डर को कि, कि आपका अपीलेबल है, वो डिटेंशन ऑर्डर नहीं होगा जो एग्जीक्यूशन ऑफ डिग्री के टाइम पे पास किया जाएगा। सर आपने चार्ट के थ्रू बहुत अच्छे समझा दिया मेरे भाई। ये देखो, ये ना मैं सारा हैंड रिटर्न में लिख के फाइनल में जो मैंने आपको दिखाया ना, ये ये देखो, ये मैं आपको दे दूंगा जो चार्ट है ना, ये देखो क्या पूरा जो मैंने अभी आपको समझाया, लेकिन आपका सिलेबस में नहीं था, समझ जाएगा था सेक्शन 27 में। अब यहाँ पेन नहीं चल रहा है मेरा, एक मिनट रुक जाओ, डेफिनेटली मैं शेयर कर दूंगा, मुझे क्या दिक्कत है भाई, बट वही देखना उसमें जो आपके काम का हो, प्लीज उसको देख के डर मत जाना।
Written notes ही बोल रहा हूं मैं, सेंड कर दूंगा और क्या, ये तो सारा शेयर, शेयर कर ही नहीं हुआ आज वाले notes तो। देखो मैं आपको एश्योरेंस दे रहा हूं सर, एश्योरेंस दे रहा हूं, सीपीसी, सीआरपीसी, आईपीसी, एविडेंस खून में बस जाएगा। देखो रिवीजन है, मैं बार्ड हूं, बट जो बच्चा रेगुलर लेक्चर लेगा ना, 60-70 घंटे के सिर्फ 3-4 चैप्टर करवाऊंगा एग्जीक्यूटिव में भी, 60 टू 70 आवर, और एक एक लाइन, एक एक वर्ड आपके अंदर समा जाएगा, I assure you. ये पूरी बुक मैंने अपने हाथ से लिख दी, फाइनल की पूरी Drafting की बुक, एक एक वर्ड मैंने अपने हाथ से लिख दिया। ये 148 पेज नंबर देख सकते हो, सारी बुक हाथ से लिखी हुई है मेरे, विद निमोनिक्स, रिटेन करने की टेक्निक, विद चार्ट, सब कुछ हाथ से लिख रखा है। तो मुझे टाइम मिलेगा ना, दिसंबर अटेम्प्ट वाले बच्चों को दिखाऊंगा जेआईजीएल के रिवीजन में Handwritten Notes क्या होते हैं। बस मुझे एक बार टाइम लगने दो आप जेआईजीएल में, मतलब मैं आपको ये दिखा दूंगा सर जेआईजीएल में ना लेवल क्या होगा रिवीजन का भी, और जेआईजीएल के क्लास का लेवल क्या होता है, बेर एक्ट में किस तरीके से चीजें घूमती हैं। ये देखो, ये आपके पार्टनरशिप, आप ईबीसीएल के पेपर में शायद हो पार्टनरशिप एक्ट, तो किस तरीके से ड्राफ्ट की जाती हैं चीजें, सारा चार्ट फॉर्म में हाथ से बना के एक एक वर्ड मैंने खुद लिखा है। अब देख सकते हो मेरी राइटिंग है। अब भाई आजा, बच्चे लगेंगे एडवर्टीजमेंट कर रहा हूं। ये एस एस टू, आओ आओ पेज नंबर आओ, ये रहा, इधर ध्यान दो। ये बताया ना आपको, मोर्गेज दिया था, पैसे नहीं दिए तो लेटर ऑफ नोटिस जाएगा, प्लेंटिफ है वो मिस्टर पप्पू है, मिस्टर कमली ने डिफॉल्ट किया, फिर ऑर्डर 4 रूल 3 के अंदर बोला गया डुप्लीकेट कॉपी जाएंगी, प्लेंट ऑर्डर 7 में होगा, कहां फाइल करेंगे सर, अगर वो कोर्ट के पास जाना है, अगर वो कंपनीज के अगेंस्ट एनसीएलटी में जाना है, एडीआर ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, अभी तो आपको बताया नहीं, ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सर उसके अंदर क्या क्या होता है, आर्बिट्रेशन, कॉन्सिलिएशन, मेडिएशन, सेटलमेंट, तो सर वो आपका अलग से एक्ट आएगा तो जब मैं आपको समझाऊंगा, या ट्रिब्यूनल में जाएगा सर क्या क्या चीज डालनी है इसके अंदर, फैक्ट, कॉज ऑफ एक्शन डालना है जो रोज हुआ है, रिलीफ क्या क्या मिलना है, फैक्ट डालना है, लो नहीं डालना, एविडेंस नहीं डालना, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट जो जो आपको बाद में रखने हैं वो सारी दे दो, मटेरियल फैक्ट डालना, इमटेरियल नहीं डालना, फैक्ट्स इन इशू डालना है, फैक्ट्स इन एविडेंस नहीं डालना, फैक्ट्स इन इशू को फैक्टा प्रोबेंडा बोलते हैं, PLEADINGS बोलते हैं सर, ये कहां रखोगे आप, ट्रायल के टाइम पे बोलोगे फैक्टा प्रोबेंशिया को। सर किन किन ग्राउंड को कोर्ट चेक करेगा, जुडिक्शन को, pecuniary jurisdiction, territorial jurisdiction, subject matter jurisdiction, stay sir res judicata, res sub judice लगेगा सर, रेस जुडिकाटा लगेगा, सेक्शन 11 रखना सर, रिप्रेजेंटेटिव सूट को ध्यान में, requirement of the law section 80 के अंदर जो नोटिस जाएगा, कोर्ट फीस, वैल्यूएशन, लिमिटेशन, सब कुछ मैंने जो आपको अभी समझाया है। Plaint is equal to suit, no sir, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे। Plaint is the beginning of every law suit, suit और every civil action, actual starting point of every civil pleadings.
प्लीडिंग का मतलब क्या होता है सर? दोनों का। जुडिक्शन का मतलब सर सब कुछ। अब देखो ये जुडिक्शन है ना, आपको दिख रहा है सामने, जुडिक्शन को समझाने के लिए कितने टाइप की जुडिक्शन, ये तो रिवीजन है बस। Jurisdiction, subject matter jurisdiction, pecuniary jurisdiction, territorial, सिर्फ इतना आप लोगों को पता है इतना। इसके बाद जो सेक्शन 21, 21 ए, सेक्शन 22 टू 25, ये सब कुछ बहुत कुछ है, बहुत कुछ है सर, बहुत कुछ है जो आपको समझना सीपीसी में बच्चों की तरह पढ़ाया गया है। कोई बात नहीं, इधर ध्यान देगा आप सारा बच्चा। अब सर यहां ना लिस्ट है ऑर्डर्स की, order 43 rule 1, order 43 rule 1, order 43 rule 1, ठीक है ना। ये कुछ 6-7 ग्राउंड याद कर लेना, एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ जाता है इसको, इंपॉर्टेंट है सर, क्वेश्चन आ जाता है। अब इधर ध्यान देगा सारा बच्चा, इंटरलोकेटरी ऑर्डर का मतलब क्या होगा? इंटरिम ऑर्डर मान लो, इंटरिम ऑर्डर मान लो, इन बिटवीन, अभी फाइनल नहीं डिसाइड हुआ है, मान लो जनरली ये कब पास होगा सर? कोई सब्जेक्ट मैटर ऐसा है जो डेप्रिशिएबल नेचर का, डिमिनिश, जिसकी वैल्यू डिमिनिश हो जाएगी टाइम के साथ साथ। अगर केक सर देखो लड़ाइयां हो रही है ऐसे मैटर पे, हमें पता है वो मूवेबल प्रॉपर्टी अगर ज्यादा दिन तक, जब तक केस डिसाइड होगा, जब तक अगर हमने पेंडिंग छोड़ दी ना, वो खराब हो जाएगी। चाहे आप कितने भी फ्रिज में रखवा लो, कितने भी कहीं पे भी रखवा लो, खराब हो जाएगी सर। उसका नेचर कैसा है सर? डेप्रिशिएबल नेचर की उसके एसेट की वैल्यू है। ऐसी चीजें सर, कोई भी घर टूट रहा है, आपने बोल दिया कि सर प्लीज ये घर मेरा है और दूसरे वाली पार्टी उसको तोड़ रही है, तो प्लीज उसके ऊपर स्टे ऑर्डर लेके आना। इंटरलोकेटरी ऑर्डर का मतलब जनरली नेगेटिव सेंस में होता है। स्टे ऑर्डर जनरली नेगेटिव होगा, नेगेटिव, कुछ ना करने के लिए बुलवाना। Interlocutory order passed by court of the law in case where they feel an order should be given regarding a matter that need to be resolved as soon as possible or the value of the property in the question would diminish. अब as soon as possible वाले में तो मान लो आपकी प्रॉपर्टी है, मेरी प्रॉपर्टी और एक मिस्टर बी है, उसके साथ लड़ाइयां हो रही है, वो उसके ऊपर कब्जा करके बैठा और तुड़वाना स्टार्ट कर दिया, उसको तुड़वाना ब्रेक करना स्टार्ट कर दिया, भाई मैं अपना घर बना रहा हूं, मैंने कोर्ट में केस डाल दिया सर मेरी प्रॉपर्टी ये आके रह रहा है और इसको तुड़वाना स्टार्ट कर दिया। कोर्ट इमीडिएट बेसिस पे जब तक बाद में डिसाइड होगा कि किसकी प्रॉपर्टी है, मैटर डिसाइड नहीं हुआ है, इंटरलोकेटरी ऑर्डर पास कर देगा, इंटरिम ऑर्डर कि सर अभी इसको तोड़ने से रोको, स्टे ऑर्डर आ जाएगा, रोको इसको अभी के अभी, अभी आप जहां भी आपने तोड़ दिया वहां के वहां रुक जाओ, ये बात बोली जा रही है। मेरा प्लॉट है, आपके साथ लड़ाइयां हो रही हैं, आपने उसके ऊपर बनाना शुरू कर दिया, जब घर बन ही जाएगा, जब केस डिसाइड होगा, फायदा क्या हुआ मेरे केस फेवर में आने का? आप बोलोगे सर मेरे पैसे लग गए हैं उसके ऊपर, तो ऐसे केसेस में स्टे ऑर्डर आ जाएगा। सर कोई भी ऐसा प्रॉपर्टी का मैटर है सर, मूवेबल प्रॉपर्टी है, मान लो केक है, कोई भी ऐसे डिमिनिश हो जाएगा, खराब हो जाएगा थोड़े दिन के बाद, तो सर उसके ऊपर लड़ाइयां हो रही है कि सर ये बेकरी मेरी है, जो उसके अंदर पेंडिंग स्टॉक पड़ा है, जो बन के सामान पड़ा है, आप बोल रहे हो मेरी है, मैं बोल रहा हूं मेरी है, तो कोर्ट बोलेगा उसको बंद कर दो। अब बंद तो कर दें भाई, जो बीच अंदर जो सामान पड़ा है उसको क्या करें, डेप्रिशिएबल नेचर है, उसको बिकवा दो। बेस्ट एग्जांपल दूं, अनरजिस्टर्ड ट्रेडमार्क। सर वो ट्रेडमार्क यूज कर दिया मैंने पेप्सी की बोतल्स पे, मैंने पेप्सी का यूज कर दिया, पेप्सी ने मेरे अगेंस्ट ट्रेडमार्क का केस कर दिया। पेप्सी बोल रही है कि सर ये बंद करवाओ काम को, मैंने बंद करवा दिया। सर मैं एप्लीकेशन लगाऊंगा कोर्ट में, इंटर इंटरलोकेटरी ऑर्डर। सर मैं बोल रहा हूं ये मेरा था, पेप्सी का नहीं था, मैंने यूज किया था, ये पेप्सी का नहीं है, पेप्सी ने मेरा चुराया है। अब बाद में पता लगेगा ना किसने किसका चुराया है, जब मैटर देख लेगी कोर्ट, मेरिट्स रख लेगी, गवाह सबूत विटनेस सब कुछ रख लेगी, बाद में पता चलेगा ना। पता लगे जब तक अंदर जो पेप्सी का स्टॉक पड़ा है तीन महीने में एक्सपायर हो जाएगा, पता लगे डिसीजन आया दो साल में जाके स्टॉक खराब, तो उस वाले केस में मैं इंटरलोकेटरी ऑर्डर लगवाऊंगा, एप्लीकेशन लगाऊंगा, प्लीज सर पेरिशेबल नेचर का स्टॉक है, पहले वो सेल करवा दो। उम्मीद है सर बेस्ट एग्जाम्पल दिए हैं, माइंड सेट हो गया होगा। मेरे Drafting Drafting के अप्रोक्सीमेटली वन, वन नाइंटी आवर्स प्लस अब रिवीजन मिला लो तो एक सौ, दो सौ पैंतीस घंटे के आसपास, टू थर्टी फाइव। पर एक एक वर्ड क्लास में हमने ड्राफ्ट किया है, वो सारा एक एक वर्ड क्लास में लिखा है हमने। चलो जी, अब पढ़ते रहना आप डिक्री और ऑर्डर के बीच में डिफरेंस। मैंने सारा बुक में डाल कर दिया कि ये प्रिलिमिनरी भी हो सकते हैं, फाइनल भी। ऑर्डर ऑलवेज फाइनल होगा, बट इंटरलोकेटरी से आप मत करना, है तो इंटरलोकेटरी बट है तो फाइनल, वो भी उसका इफेक्ट तो फाइनल है, बट पढ़ते रहना। सर कोर्ट सिस्टम पे ऊपर आओ, सेक्शन थ्री एक सेक्शन होता है, सेक्शन थ्री वो बोलता है इंडिया में हाई कोर्ट से नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नीचे सारे सिविल कोर्ट्स हैं, और वो किस बेस पे बनाए गए हैं? मॉनेटरी जुडिक्शन पे। मॉनेटरी जुडिक्शन पे सर उनको बनाया गया है। सारे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नीचे जितने भी सिविल कोर्ट्स हैं उनको हर एक की मॉनेटरी जुडिक्शन दी गई है। इधर ध्यान देगा बच्चा, sir supreme court, high court, subordinate और लोअर कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बोल देते हैं सर। अब देखो यहां सिविल कोर्ट्स कौन से हैं सर, यहां सिविल कोर्ट कौन से हैं? मान लो सर ये है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, यहां कौन बैठता है? डिस्ट्रिक्ट जज। यह है डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट, वहां कौन बैठता है? सेशन जज। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज बैठता है सर। यहां बस अभी क्रिमिनल वाले में क्रिमिनल की बात करेंगे, ये मैं बात नहीं कर रहा हूं। सेक्शन फाइव की वजह से यहां पावर आई है रेवेन्यू कोर्ट्स, क्योंकि सीपीसी में सेक्शन फाइव में कोर्ट को पावर दी गई है कि आप रेवेन्यू कोर्ट्स बना सकते हो। डिस्ट्रिक्ट जज बैठता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, उससे नीचे होगा सर प्रिंसिपल सीनियर सिविल जज, प्रिंसिपल जूनियर सिविल जज, प्रिंसिपल जूनियर नहीं जूनियर सिविल जज कोर्ट, स्मॉल कॉज कोर्ट, लोक अदालत, ये हमारी हायरार्की चलती है सर। सेक्शन सिक्स भी साथ में पढ़ लो, सेक्शन थ्री भी साथ में पढ़ लो, ये दोनों एक तरह से हमारी कोर्ट की हायरार्की के बारे में बताता है। ठीक है जी। देखो जी इधर ध्यान देगा मेरी फैमिली का बच्चा, बच्चा बोलेगा सर आपने बस एक एक लाइन ही दी है, बहुत कुछ है पढ़ाने को, बहुत कुछ है। मैंने अपने ये जो नोट शेयर करूंगा ना, ये मैं शेयर कर दूंगा आपको। जुडिक्शन का मतलब सारा ये मतलब थोड़े से इन डेप्थ होंगे बट रीड करने से समझ में आ जाएंगे। अभी आज इस चार्ट से दिखाऊंगा मैं आपको, ठीक है। इधर ध्यान देगा सारा बच्चा। सर जुडिक्शन चार तरीके की है, चार तरीके की जुडिक्शन है। एक तरीके की मैंने काट दिया आपके रिवीजन में, अब तीन ही मान लो आप। एक वो पर्सन के लेके भी है कि फॉरेन पर्सन भी आएंगे नहीं आएंगे। Jurisdiction related to subject matter, sir इसके लिए कोई भी सेक्शन स्पेसिफाई नहीं है, नो सेक्शन स्पेसिफाइड।
क्या बोल दिया गया, बहुत ध्यान से समझना, एग्जाम्पल में समझा दूंगा। <laughs> बच्चा बोल रहा है सर वो किसके फेवर में सेल होगा? <laughs> वो पैसा for the timing hold करेगी कोर्ट, वो पैसा होल्ड करेगी कोर्ट। सब्जेक्ट मैटर, अब देखो बच्चा ध्यान से सुनो, ये बेस्ट एग्जाम्पल दूंगा। सर जैसे आईबीसी आप सब बच्चे ने पढ़ा होगा ना, IBC insolvency case, IBC insolvency matters, insolvency matter बोल रहा हूं अभी मैं, insolvency matters, family settlement matter, family के जो लड़ाइयां होती है फैमिली सेटलमेंट, कोई भी विल से रिलेटेड मैटर, क्या मैं बोल दूं टेस्टामेंट्री इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड मैटर, ये तो मैं एग्जांपल दे रहा हूं बस आपको। मान लो ये सब्जेक्ट मैटर अलग अलग है सर, इन सब्जेक्ट मैटर की जो पावर है ना वो मिनिमम पावर दी गई है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को। क्या बोल दिया मैंने आपको सर, इंसॉल्वेंसी वाले मैटर, फैमिली सेटलमेंट वाले मैटर, विल यानी टेस्टामेंट्री इंस्ट्रूमेंट वाले मैटर, सिविल कोर्ट जो ऊपर हमने बोला ना सर, ये ऊपर ध्यान देगा सारा बच्चा सर, यहां तक, यहां तक पावर नहीं है, क्योंकि ये पावर मिनिमम किसके पास है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास। तो क्या मैं बोल दूं अगर कोई भी फैमिली सेटलमेंट का मैटर है सबसे पहले आपको चेक करनी है सब्जेक्ट मैटर पावर। आपने मॉनेटरी तो चेक कर ली सर, मॉनेटरी जैसे मैं दिल्ली की बात करूं, देखो मैंने अपने notes में ना एग्जाम्पल भी डाले हुए हैं, बहुत ध्यान से दिखाऊंगा मैं आप लोगों को। जैसे दिल्ली में सर ये सीनियर डिवीजन जूनियर डिवीजन का कॉन्सेप्ट नहीं है, बहुत ध्यान से देखना, दिल्ली के अंदर सीनियर डिवीजन जूनियर डिवीजन में डिवाइड नहीं किया गया, सिर्फ सिविल जज बोला गया है। और सिविल जज जो बोला गया, बोला गया 20 लाख तक के जो मैटर है ना, मॉनेटरी ज्यूरिडिक्शन सिविल जज के पास 20 लाख तक के मैटर लेने की है। सर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास 20 लाख से ज्यादा और 2 करोड़ तक, अप टू 2 करोड़ तक के केस आप कहां लेके जाओगे सर, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास। नो सेपरेट प्रोविजन। दिल्ली के अंदर जूनियर डिवीजन सीनियर डिवीजन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है सर। दिल्ली हाई फिर क्या बोल रहा है सर, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में up to 2 lakh. Sir Delhi high court के पास भी आप डायरेक्ट केस लेके जा सकते हो अगर आपके जो लड़ाई हुई है ना, जो मैटर है वो पांच मतलब 2 करोड़ से ज्यादा का है, एक्सीड 2 करोड़ का मैटर है, तो दिल्ली हाई कोर्ट के पास भी आप ओरिजिनल जुडिक्शन में केस लेके जा सकते हो। ये मैं एक्चुअल बता रहा हूं, कोई फैक्ट नहीं है, मतलब कोई हाइपोथेटिकल फैक्ट नहीं है, एक्चुअली ये चलता है, लेटेस्ट है ये आपका। तो 2 करोड़ से ज्यादा के आप हाई कोर्ट में लेके जाओगे, 2 करोड़ तक के आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, और 20 लाख तक के मैटर आप लेके जाओगे सिविल जज के पास। अब सर यूपी में क्या चलता है सर, सिविल जज सीनियर डिवीजन भी है, सिविल जज जूनियर डिवीजन भी है। 5 लाख तक का मैटर तो लेके आओगे आप जूनियर डिवीजन पे, 5 लाख से ज्यादा और अनलिमिटेड, अनलिमिटेड कितना भी सीनियर डिवीजन तक। सर वहां डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास ओरिजिनल जुडिक्शन की पावर नहीं है मॉनेटरी मैटर में। सर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास अपीलेट कोर्ट तो है, ओरिजिनल जुडिक्शन भी है, बट सर मॉनेटरी मैटर में नहीं है। वहां वहां डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ओरिजिनल जुडिक्शन बताई जाएगी सब्जेक्ट मैटर में। अब वो सब्जेक्ट मैटर कौन सा, अगर कोई भी केस है सर इंसॉल्वेंसी का, कोई भी केस आया सर विल के ऊपर लड़ाइयां आ रही है, सर कोई भी केस आया फैमिली सेटलमेंट का, तो उसके लिए जो मिनिमम पावर दी गई है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर, किसको दी गई? District court. But sir यहां मैं बोल दूं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास मॉनेटरी मैटर की भी पावर है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास सब्जेक्ट मैटर की भी पावर है, ऐसे ही हाई कोर्ट के पास मॉनेटरी मैटर की भी पावर है, यानी ओरिजिनल जुडिक्शन भी है, एपिलेट जुडिक्शन भी है। एक पॉइंट क्लियर हुआ सर। एक बात और मैं आपको ज्ञान की बता दूं, ध्यान से सुनना सारा बच्चा। सर जितनी भी ये कोर्ट्स है ना, जितनी भी सिविल कोर्ट्स हैं, ये जितनी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से नीचे सिविल कोर्ट हैं, इनके पास एपिलेट पावर नहीं होती। District court is the last court जिसके पास एपिलेट पावर है, उससे नीचे किसी के पास भी एपिलेट पावर नहीं होती। समझ में आ गया? डन। अब ये चीज बोली जा रही है सर, अगर ये ऐसे मैटर आ गए, भले ही, भले ही सर जैसे यूपी का अगर मैं एग्जांपल लूं, भले ये फैमिली मैटर सर 10 करोड़ का है, तो पावर किसको दी गई है सारी? सिविल जज सीनियर डिवीजन। तो इस वाले केस में क्या आप सिविल जज के पास जाओगे मैटर लेके? यूपी में आप हो और 10 करोड़ का मैटर है, फैमिली सेटलमेंट का, इंसॉल्वेंसी का मैटर है, इंसॉल्वेंसी का मैटर है, फैमिली सेटलमेंट मैटर है, विल का मैटर है, 10 करोड़ का मैटर है, सर मॉनेटरी में तो आप सिविल जज सीनियर डिवीजन में आ रहे हो, बट क्या सब्जेक्ट मैटर पावर है सिविल जज के पास? टेल मी गाइस, मुझे आंसर दो। क्या सब्जेक्ट मैटर भी चेक करना है, क्या मॉनेटरी भी चेक करना है, और क्या टेरिटोरियल भी चेक करना है? सबसे पहले सब्जेक्ट मैटर चेक करो। अगर आपके पास पावर है लेने की तभी हम आगे बढ़ेंगे मॉनेटरी और टेरिटोरियल में। अगर पावर ही नहीं है तो क्या फायदा है? मुझे आंसर दो, क्या सिविल जज के पास, सिविल जज के पास आप इंसॉल्वेंसी का, वाइंडिंग अप का, क्या सिविल जज के पास आप कोई भी विट, विल से रिलेटेड केस लेके जा सकते हो? टेल मी, मुझे आंसर चाहिए, क्या लेके जा सकते हो? बताओ, अब आंसर दो मुझे, क्या लेके जा सकते हो सिविल जज के पास? क्योंकि सर सारी मॉनेटरी पावर है, 10 करोड़ का ही तो मैटर है, फैमिली सेटल का दस, 10 करोड़ का मैटर है सर, लेके चले जाएंगे, क्या हो गया? बताओ मुझे, फटाफट से आंसर दो। हाँ ना, कुछ तो आंसर दो कि हाँ सर जाएंगे नहीं जाएंगे। अब इतने, इतने वो हो गए हो कि सर ने बोला था रिप्लाई आंसर नहीं देना तो अब आंसर ही नहीं देंगे, या फिर तोते उड़ गए, सब कुछ दिमाग के ऊपर से उड़ गया, बताओ मुझे, या फिर सब कुछ ऊपर से बाउंस हो रहा है। तो बच्चों ने आंसर दिया नो, बिल्कुल भी नहीं। तो सर सब्जेक्ट मैटर जुडिक्शन भी चेक करेंगे, फिर हम monetary jurisdiction, sir territorial jurisdiction बाद में करेंगे। मॉनेटरी जुडिक्शन ऑल्दो आपको सब बता देंगे section 5, 15, but sir section 6 भी चेक करेंगे, सेक्शन 3 भी चेक करेंगे, एंड then section 15 पे आएंगे। सर ये कहां लिखा है, क्या कुछ थोड़ा सा दिखा सकते हो? ये इधर देखो नालायक बच्चे। सर एवरी सेक्शन 15 क्या बोलता है?
पता नहीं क्यों नहीं चलता, देख लो यहां सामने, मेरे को पता नहीं चल क्यों नहीं रहा ये pen. Every civil suit shall be instituted in the court of the lowest grade. Sir lowest grade का मतलब क्या है? उस कोर्ट की क्वालिटी खराब है। Lowest grade in the sense of monetary. Sir इस वाले में एग्जांपल में मैं आपसे बात करूं, मेरा मैटर है बस तीन लाख रुपए का, तो यूपी में मैं क्या वो तीन लाख रुपए वाला मैटर लेके सिविल जज सीनियर डिवीजन के पास जा सकता हूं? नहीं। तो लोवेस्ट ग्रेड कौन है सर? अप टू पांच लाख तक जूनियर डिवीजन के पास पावर है। सर सिविल जज जो दिल्ली की अगर मैं बात करूं, मेरा मैटर है सर एक करोड़, इसका कितने का? दस लाख रुपए का मैटर है। क्या सर दस लाख रुपए का मैटर लेके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जा सकता हूं? नहीं सर, क्योंकि सिविल जज के पास पावर है। सेक्शन फिफ्टीन ने बोला है लोवेस्ट ग्रेड की कोर्ट के पास जाना है। इतना समझ में आया? सबसे नीचे जिसके पास भी मॉनेटरी पावर है वहां जाओ। प्लस सर सब्जेक्ट मैटर भी चेक कर लो एक बार, कभी पता लगे उसके पास सब्जेक्ट मैटर की पावर ना हो। थर्ड चीज सर, अब सेक्शन थ्री क्या बोलता है? हाई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सिविल जज, सिविल कोर्ट्स। तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखना है। सेक्शन सिक्स क्या बोलता है? Court try suit above its pecuniary jurisdiction, can not try suit. Sir कभी भी अपनी पेक्यूनरी जुडिक्शन से ज्यादा का सूट ट्राई कर ही नहीं सकती। तो तभी मैं बोल रहा हूं सर इन तीनों सेक्शंस को कंबाइंड पढ़ेंगे। लोवेस्ट ग्रेड की हो, सेक्शन थ्री बोलता है कौन कौन सी कोर्ट आएंगी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नीचे, सेक्शन सिक्स बोलता है वो अपनी मॉनेटरी जुडिक्शन से ज्यादा का मैटर लेंगे नहीं। तो इन तीनों सेक्शंस को मिला के ऐसे पढ़ते हैं और ये हमारा क्रक्स निकल के सामने आ जाता है। जैसे सेक्शन सिक्स बोल रहा है ना, CPC talks about pecuniary jurisdiction of the court and lays down that save in so far as in otherwise expressly provide, court shall not, shall only have jurisdiction over the suit the amount or the value of which does not exceed the pecuniary limit. सिर्फ उत-, उतना ही जो उसकी जुडिक्शन में आएगा। समझ में आ गया सर आज, और बहुत अच्छे से आ गया। फिर सर हम बात करेंगे पेक्यूनरी, अ, जुडिक्शन यानी सॉरी टेरिटोरियल जुडिक्शन या प्लेस ऑफ जुडिक्शन। इसमें सर सब बच्चों को पता है, एक बार मैं अपने चार्ट से दिखा दूं आपको। सर सब्जेक्ट मैटर के लिए कोई भी नहीं, अब इसमें मत जाना, देखो बच्चों आप ये फाइनल लेवल का है। सर सब्जेक्ट मैटर का भी मतलब है with respect to particular topic, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया इंसॉल्वेंसी। सर सब्जेक्ट मैटर का है मतलब कि आपको यहां तो सीपीसी पावर ही नहीं देता ना सिविल कोर्ट्स को। सर सीपीसी ने पावर दी थी, although the subject matter have jurisdiction, आपके कोर्ट के पास जुडिक्शन थी। देखो सब्जेक्ट मैटर को भी दो पार्ट में और डेप्थ में जाके समझाऊं, एक तो जो सीपीसी बोलता है पावर ही नहीं है सर, सिविल कोर्ट्स के पास पावर ही नहीं है इंसॉल्वेंसी मैटर लेने के, मिनिमम पावर है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास, पर्टिकुलर, पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर बार्ड हो सर आप, आपके पास पावर ही नहीं है। एक हमें बोला गया सर, एक हमें बोला गया है, क्या बोला गया है सर, सब्जेक्ट मैटर की तो पावर है बट ड्यू टू, क्या मैं बोल दूं, रेस जुडिकाटा, रेस सब जुडाइस, उसकी वजह से आपके पास पावर नहीं है, आपके पास सब्जेक्ट मैटर की पावर नहीं है, क्योंकि कोर्ट बोलता है, लॉ बोलता है सर सेक्शन टेन सेक्शन इलेवन के अंदर पेंडिंग केस, डिसाइडेड केस सेम मैटर के ऊपर सेम पार्टीज लेके दोबारा नहीं जाएंगे। पावर इन जनरल तो है आपके पास एज पर सीपीसी, अगर वो केस फ्रेश आता, बट वो फ्रेश नहीं आया, वो केस आपके पास कैसे आया है? वो केस आपका सेक्शन 11 सेक्शन 10 के अंदर फॉल कर गया। क्या मैं बोल दूं सेक्शन 12 के अंदर कर गया, बार्ड है सूट, तो वहां मैं बोल दूं कि सर पावर नहीं है। तो सब्जेक्ट मैटर को भी मैं वाइडर इंटरप्रिटेशन, बहुत कुछ होता है, बहुत कुछ हर एक वर्ड के ऊपर ना, हर एक वर्ड के ऊपर सीपीसी में लाजवाब इंटरप्रिटेशन होती हैं। तो सब्जेक्ट मैटर की जिस बच्चे को पढ़ना हो पढ़ लेना, इनमें मत जाना, इनमें मत जाना। तो there is inherent lack of jurisdiction इस वाले मैटर में, जुडिक्शन ही नहीं है जो सीपीसी ने दी हो। सर अब मैं आपको दिखा रहा हूं टेरिटोरियल जुडिक्शन क्या होती है। पेकुनरी सब बच्चों को समझ में आ गया 16 टू 20। अब ये हमारे सिलेबस में है नहीं ट्रांसफर ऑफ सूट। अगर आपके पास सूट आ गया और आपकी पावर नहीं थी तो आप ट्रांसफर कर सकते हो, सिलेबस का पार्ट नहीं है, ये आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। तो सारा बताया मैंने आपको कब फर्स्ट इंस्टेंस में कोर्ट होगी जो ओरिजिनली जाएगा। सर जब अपील में जाएगा तो सेकंड अपील, फर्स्ट अपील, जो सेकंड अपील कहां जाएगी, फर्स्ट अपील में जाएगा तो सर कौन लेके जाएगा, सब कुछ बताया। सब्सटैंशियल क्वेश्चन सेक्शन 109 के अंदर सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, 1092 सेक्शन 112 अपील में जाएगा एपेक्स कोर्ट के पास। अब देख लो इधर ध्यान देगा बच्चा, सर सब्जेक्ट मैटर का मतलब क्या होगा, which court है jurisdiction to grant whether relief, relief claim. Subject किस चीज पे चेक किया जाएगा, सब्जेक्ट का मतलब क्या, जो आप रिलीफ मांग रहे हो ना वो देख के, क्या वो रिलीफ फैमिली सेटलमेंट वाला रिलीफ मांग रहे हो, प्रॉपर्टी का तो ठीक है पर उसका ऑब्जेक्ट क्या है, फैमिली सेटलमेंट वाला रिलीफ। सर हमारे फेवर में बंटवारा हो जाए तो वो जो रिलीफ आप मांग रहे हो क्या वो रिलीफ जुडिक्शन में आता है कोर्ट के? सब्जेक्ट मैटर का मतलब क्या होगा, रिलीफ क्लेम्ड। जो आप रिलीफ, कॉज ऑफ एक्शन नहीं देखना, जो आप रिलीफ मांग रहे हो वो देखना है। वो ध्यान से समझ जाना, बस इतना ही बहुत है, शायद किसी ने ना भी बताया और शायद बताया भी हो। टेरिटोरियल का मतलब क्या होगा सर, इमूवेबल प्रॉपर्टी तो सेक्शन 16, 17, 18। सर सेक्शन 16 के अंदर बोला गया सर्टेन, आपको पता है सर किस जुडिक्शन में इमूवेबल प्रॉपर्टी है, सर दिल्ली में है, करोल बाग के एरिया में आती है, सर दिल्ली में है, तीस हजारी के एरिया में आती है, दिल्ली में सर द्वारका वाले एरिया में आती है, दिल्ली में सर साकेत कोर्ट में आती है, दिल्ली में सर रोहिणी कोर्ट में आती है, जिस एरिया में आती है सर्टेन है सर इमूवेबल प्रॉपर्टी। सीधे सीधे चले जाओ, भागे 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 उस केस को लेके। Within the local limit of whose jurisdiction the property is situated. Sir section 17 क्या बोलता है सर, दो जुडिक्शन में फॉल कर रही है, आपको लगता है सर वो द्वारका कोर्ट में भी जा सकता है और आपको लगता है सर वो तीस हजारी में भी जा सकता है। तो अब क्या होगा सर, प्रॉपर्टी ए प्रॉपर्टी दो, आपको लड़ाइयां हो रही हैं। देखो आपको आज तक ये बताया गया ये ना लायक बच्चे, ये एक प्रॉपर्टी है, ये एक ये स्टेट है और यहां ये दो अलग अलग कोर्ट है, एक कोर्ट ये एक कोर्ट ये, आधी आधी यहां हो रही है। आपको आज तक ये बताया गया है बट प्रैक्टिकली ये नहीं होता। बुकिश एकेडमिक बता दिया बता दिया, मैं गलत नहीं हूं, हर चीज का प्रूफ है मेरे पास, प्रैक्टिकली चलता है ये चीज। तो प्रॉपर्टी आपकी ये थी, प्रॉपर्टी बी थी, प्रॉपर्टी ए प्रॉपर्टी बी आपकी दो हैं और दो अलग अलग, दोनों प्रॉपर्टीज पर लड़ाइयां चल रही हैं और दो अलग अलग कोर्ट में वो फॉल करते हैं। बच्चा बोलेगा सर ऐसी क्या होगी प्रॉपर्टी, इतनी बड़ी प्रॉपर्टी हो गई क्या जो दो कोर्ट के बीच में आती है? याद रखना हर स्टेट ना अपनी जुडिक्शन को डिवाइड करके रखती है। अगर जुडिक्शन को डिवाइड नहीं करेंगे ना तो आपका मैटर क्या करने का, तो सारी जुडिक्शन है, तो प्रॉपर्टी की भी आपकी प्रॉपर डिवाइड करी जाती है एज पर म्यूनिसिपैलिटीज लॉज, सब कुछ डिसाइड है। तो ये जो आपको समझाते हैं ना एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जांपल देके आधी प्रॉपर्टी आपकी इस कोर्ट में आ गई, आधी इस कोर्ट में आ गई, बहुत गलत समझाते हैं। एक्चुअली में वो मुद्दा कब आता है सेक्शन 17 में, जब एक से ज्यादा प्रॉपर्टी होती है। देखो ब-, बताने को तो मैं आपको सेक्शन 20 आज भी गलत बताऊंगा, मैं बता रहा हूं बोलने से पहले ही सेक्शन 20 आज भी गलत बताऊंगा, क्योंकि आपको एकेडमिक में पढ़ाया वो गया है। अब मैं प्रूफ करने लगूंगा तो बैठ के वो दो केस की REFERENCE मैं आपको दूंगा, कब मैं आपको पढ़ाऊंगा कब, तो ठीक है भाई जो गलत चल रहा है, जो गलत चल रहा है चलता रहने दो। तो वो चीज मैं नहीं, लेकिन यहां नहीं, यहां मैं आपको बता रहा हूं एक से ज्यादा प्रॉपर्टी है, property A property B, property A property B. ये क्या ब्लर तो नहीं हो रहा? मेरा तो नहीं हो रहा सर, मेरा तो एक्सीलेंट कनेक्शन आ रहा है। Property A property B, A plus B, valuation बताई थी ना, दोनों को मिलाकर इनकी वैल्यूएशन करवाओ, देन डिसाइड करो किस कोर्ट के पास जुडिक्शन है। अब अगर दोनों के पास, बट सर अगर दोनों को मिला के दोनों की वैल्यूएशन करेंगे और वैल्यूएशन के बेस पे मॉनेटरी लिमिट बताया था ना ऊपर, मॉनेटरी कोर्ट के पास पावर है कि नहीं, ऐसे चेक होती है, उस सूट की वैल्यूएशन होगी, जो आपने रिलीफ मांगे उनकी वैल्यूएशन होगी। और सर अगर वैल्यूएशन करी और मान लो सर मैटर आया, मान लो मैटर आया, अ, 25 लाख रुपए का, मान लो मैटर आया सर 25 लाख का, लेकिन 25 लाख की जुडिक्शन यहां है यहां नहीं है, तो बस आप यहां लेके जाओगे। बट सर अगर आप दोनों में आया तो माइट भी अगर बीच में एक मिनट के लिए हुआ हो तो मुझे पता नहीं, मेरी तो नहीं कर रही है। तो दोनों कोर्ट दोनों प्रॉपर्टी की वैल्यू ऐड करेंगे एंड देन डिसाइड करेंगे किसमें जाना है। अगर दोनों में है तो कहीं भी सूट में भी इंस्टीट्यूट इन एनी कोर्ट, ये होता है पर्पस। अब बच्चों को बता देगा वो गलत है। अब इधर देखो सेक्शन 18 इज एक्सटेंशन ऑफ सेक्शन 16। सेक्शन 16 में तो सर्टेन था ना प्रॉपर्टी कहां है। अरे भाई नहीं हो रहा बफर, मेरे यहां से बफर नहीं हो रहा, एक बार चेक करना बफर हो रहा है क्या? मेरे यहां बफर नहीं हो रहा बिल्कुल भी। मैं कर रहा हूं, आप बाद में देख लेना, मैं हटाऊंगा नहीं वीडियो को। Basically deal with a situation of uncertainty, uncertainty in the jurisdiction of the court where अगर एक प्रॉपर्टी में आएंगी, देखो एक्चुअली में ना बहुत कुछ होता है ये भी, अब मुझे नहीं समझ में आ रहा कि मैं आपको बताना चाहिए कि अब देखो आप है ना ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि कौन सी कोर्ट में आ रही है, बफर हो रही है। भाई मेरे, मेरे में तो एक्सीलेंट कनेक्शन आ रहा है जी, मैं क्या करूं।
ऊपर आ रही है जी, बाद में देख लेना फिर आप क्या करोगे और क्या करें। अगर आपका वाईफाई कनेक्ट बच्चों को एक बार में नहीं खराब है, फटाफट इधर ध्यान दो। सर अगर आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि किस कोर्ट में आपकी प्रॉपर्टी जाएगी, किस कोर्ट में जाएगी, बहुत ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट और लाजवाब चला, मजा आ रहा है सर बच्चों का ना एक कौन वे लेवल देख के कि सर पढ़ाओ, मतलब इतने खो गए हो ना आप भी सीपीसी में कि किस कोर्ट में जाएगी प्रॉपर्टी। देखो आपको बुक की लैंग्वेज दिखाऊं, where the jurisdiction of the court where the immovable property situated are uncertain, किस कोर्ट, बाद में देख लेना समीक्षा नायक, बस जुडिक्शन खत्म करके फिर पांच मिनट और लूंगा, फिर मैं खत्म कर दूंगा क्लास। तो देखो मैं आपको ना ऑनेस्टली अब मुझे नहीं समझ में आ रहा मैं क्या करूं। जो आप लोगों को पढ़ाया गया है, जो मॉड्यूल में बताया गया है, वो बहुत अलग बताया गया है, बहुत अलग चलता है। अब इस केस में क्या करोगे आप बेसिकली, जो तो जो बुकिश लैंग्वेज है बस मैं वही बोल रहा हूं आपको, प्रैक्टिकली नहीं बता पाऊंगा। प्रैक्टिकली मैं बताऊंगा तो फिर है ना फिर उसको एक्सप्लेन करना, और फिर सबसे बड़ी बात क्या होती है, लोग आगे खड़े हो जाएंगे। अब मैं किस किस को आंसर दूंगा, मैं किस किस को आंसर दूंगा, किस किस को जजमेंट केस लॉज खोल खोल के दिखाऊंगा कि बस जो बुक में लिखा है ना वही मैं आपको पढ़ा रहा हूं बस, ठीक है। बट एक्चुअली रियलिटी प्रैक्टिकलिटी कुछ और होती है, ठीक है। तो नहीं हो रही है भाई, मुझे नहीं समझ में आ रहा आपको, मेरे मोबाइल में प्रॉपर चल रही है, मुझे नहीं समझ, फिर मैं ज्यादा लंबा नहीं लेके जा रहा हूं सर। कर पा रहे हो तो any of the said court may be proceed to entertain the suit, तो किसी भी कोर्ट में कर दो। तो चलो जी, आप नहीं समझ पाए, मैं नेक्स्ट क्लास में, मतलब कल हम लोग नहीं मिलने वाले, परसों मैं शिफ्ट कर रहा हूं, कर रहा हूं, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलने वाले हैं। पता नहीं अब सब बच्चों को क्यों नहीं सुनने में आ रहा। तो ये टेरिटोरियल जुडिक्शन कल मैं दोबारा से रिपीट करूंगा, और कल का मतलब है परसों, और परसों ही चैप्टर मैं पूरा का पूरा खत्म कर दूंगा, बस इतने ही देर का मेरे लिए चैप्टर है, ठीक है। तो परसों मिलते हैं फिर, जब बाद में आप दे, देख लेना पांच दस मिनट का जो लास्ट में बचा है, परसों हम लोग मिलते हैं। और कल वेबिनार के लिए मैं आपको ग्रुप में लिंक डाल दूंगा, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर। क्योंकि अब मेरे पार्ट पे प्रॉपर चल रहा है, मेरे मोबाइल में प्रॉपरली आ रही है, मुझे नहीं पता। देखो बच्चों ने बोला भी ओके ओके कि बच्चों को समझ में आया, ठीक है। चलो bye bye, take care. Share जरूर करना वीडियो को इधर उधर बच्चों को, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट हुआ आज, बहुत प्रैक्टिकल हुआ है, सब बस बुकिश नॉलेज बताते हैं, मिप्स पे आज बता दिया है। शेयर जरूर करना बच्चों को, नालायकों को बोलना जो इधर उधर बोल रहे हैं सर हमने तो अभी बस दो तीन बहुत कुछ बता रहा हूं, जबरदस्त शानदार हैट्स ऑफ, मजा आ गया, मेरे को भी मजा आ गया आप लोगों का कंसिस्टेंसी लेवल देख के। जब सीखने की भूख होती है ना, सिखाने वाले को भी भूख लेके आओ, लेके आओ इधर उधर से भूख वो पकड़ के कहीं से कहीं इधर उधर गुम हो गई आपकी भूख, लेके आओ उसको खरीद के कहीं से भूख को, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर। कल दोबारा से टेरिटोरियल जुडिक्शन करवा दूंगा और जो रिमेनिंग रह गया वो करवा दूंगा सात आठ पेज, ठीक है। Bye bye.